नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी साथियों का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन टीएनसी के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। आज एक ऐतिहासिक दिन है और एक बहुत ही जबरदस्त दिन, दिन है। आज एडवांस सीरीज का सोवा एपिसोड आपके साथ रिलीज किया जा रहा है। बहुत सारे साथी यहाँ पे इस समय इस वीडियो को देख रहे होंगे और जो एडवांस सीरीज है उसके सारे फैन फॉलोअर्स, उन सभी को भी आज के इस ऐतिहासिक दिन पर मैं बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं देना चाहता हूँ। As a team members, as a team coordinators और एक छोटे से सदस्य होने के नाते मैं जितने भी टीम के जितने भी सदस्य हैं उन सभी को इस ऐतिहासिक क्षण की भी बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं, जिन्होंने आप तक 100 एपिसोड पहुंचाने की पूरी की पूरी 100% कोशिश की है और आप तक एक बेस्ट कंटेंट पहुंचाने में पूरा प्रयास किया है। सबसे पहले इस एडवांस सीरीज के जनक, और मैं एडवांस सीरीज के बारे में अगर मैं बात करूँ तो सबसे ज़्यादा हार्ड वर्किंग और सबसे ज़्यादा मेहनत जिस आ, सर ने की है, जिसका नाम आप सभी जानते हैं और आपके चहेते, आपके फेवरेट उन सर को जिनका नाम है अवधेश सर, 5 टाइम रैंकर्स को मैं बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगा कि उन्होंने 100 एपिसोड्स आज पार कर लिए। आप सब लोगों के साथ और सहयोग और स्नेह से ये एपिसोड लगातार आगे भी जारी रहेंगे और कंटिन्यूसली चले रहेंगे। तो ये दिन बहुत ही बड़ी मुश्किल से आता है, यानी 100 दिन पार करने के बाद ये एक शतक वाला आंकड़ा पार करना होता है। तो आज मैं थोड़ी सी आपसे चर्चा करना चाहूंगा और चर्चा में मैं बहुत सारी चीजें आपसे जानना चाहूंगा। मैं ज्यादा समय नहीं लेना चाहता। जैसा कि आप सभी को पता है कि एडवांस सीरीज का एक सबसे बड़ा रूल रहा है कि उसमें कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं की जाती है, किसी भी प्लान के बारे में आपको नहीं बताया जाता है, सिर्फ एंड सिर्फ एक ही चीज पे फोकस किया जाता है, वो है सिर्फ एंड सिर्फ क्वालिटी कंटेंट पर, और उसी को मद्देनजर रखते हुए इसको कंटिन्यूसली किया जाता है। इस एडवांस सीरीज का नाम एडवांस क्यों रखा गया उसके बारे में भी बात करना चाहूंगा। आज मैं डिजिटल प्लेटफॉर्म के माध्यम से जरूर मैं patna से बात कर रहा हूं और सर वहां पे गुड़गांव में ये क्लासेस कंटिन्यू कर पा रहे हैं, तो मैं मेरी बात रखने के लिए मैं वीडियो उनके साथ ये शेयर कर रहा हूँ, आप सभी के साथ शेयर कर रहा हूँ। इस सीरीज का नाम एडवांस क्यों रखा गया? एडवांस का मीनिंग ये होता है सबसे आगे, यानी आगे चलने वाला। यानी इस सीरीज का नाम जिस प्रकार से सोचा गया, सीरीज का रखा गया है, उसी प्रकार से उसमें कंटेंट सम्मिलित किया गया है और आपको हमेशा सबसे आगे रखने की कोशिश की जा रही है। बहुत सारे बच्चे यूट्यूब पे, हमेशा आपने यूट्यूब पे बहुत सारा कंटेंट देखा होगा, बहुत सारी चीजें देखी होगी, बहुत सारे यूट्यूब क्लासेस देखी होगी, उसमें मैं किसी की बुराई नहीं करना चाहता, लेकिन हम चाहते हैं कि हमारा जो मोटो रहा है कि हम आपको ऐसा क्वालिटी कंटेंट दे जिससे भी आपको लगे कि हाँ, जो फ्री की क्लास होती है, जो यूट्यूब की क्लास होती है, उसमें भी बहुत अच्छे से क्वालिटी कंटेंट दिया जाता है। और यही हमारी पहचान है। टीएनसी इसी के लिए जानी जाती है कि क्वालिटी कंटेंट दे और एक टॉप रैंकर्स बनाने की जो प्रक्रिया है वो हमेशा जारी रखें। तो आपको भी इस ऐतिहासिक दिन और एक बहुत ही शानदार एपिसोड की बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। अब मैं आपसे एक छोटी सी गुजारिश करना चाहूंगा, और वो गुजारिश ये रहने वाली, बहुत सारे बच्चे लगातार इस एडवांस सीरीज को फॉलो कर रहे हैं, लगातार इस एडवांस सीरीज को देख रहे हैं। तो आज से अभी तक आपने जितने भी एपिसोड देखे हैं और ये इस एपिसोड को अगर आप देख रहे हैं तो मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट आप सभी से, और वो हमेशा आपको फॉलो करनी होगी। टीचर अपनी पूरी मेहनत करता है, पूरा हंड्रेड परसेंट लगाता है। साथ ही साथ टीचर के साथ जितने भी टेक्निकल एक्सपर्ट्स उस वीडियो को रिकॉर्ड से लेके उस वीडियो को आप तक पहुंचाने के लिए जो टीम काम करती है, उन सब का एफर्ट उसमें लगता है, पूरी मेहनत लगती है, ड्यूटी के साथ जी जान लगानी पड़ती है और सारे काम, वो सारी चीजें करने के बाद हम आप तक वो कंटेंट पहुंचाने में सक्षम हो पाते हैं। तो आपका एक छोटा सा एक फर्ज बनता है, वो फर्ज इतना रहता है कि आपको उस कंटेंट के बारे में प्रतिक्रिया जरूर देनी है, एक कमेंट्स जरूर देने होते हैं। उस कमेंट्स से टीचर्स को पता लगता है, हमारी टीम को पता लगता है कि हम लोग क्या कर रहे हैं। एक अच्छा कमेंट जब हमें देखने को मिलता है तो हमें बहुत ही ज्यादा सुकून मिलता है। हमें लगता है कि हम एक सही राह पर मेहनत कर रहे हैं और ये हमारी जो मेहनत है, हम जो रात भर जाग के आपके लिए जो मेहनत कर रहे हैं, वो मेहनत सही दिशा निर्देश में चल रही है और आपके लिए वो हंड्रेड परसेंट कामदायक हो रही है। ये पहला एक बहुत ही बड़ी रेस्पॉन्सिबिलिटी है एज ए व्यूअर्स, क्योंकि आपको एक बिल्कुल बना बनाया, आपको एक प्रिपेयर कंटेंट आप तक पहुंचाने में पूरी टीएनसी की मदद कर रही है। बहुत सारे एनक्लेक्स के क्वेश्चंस यहाँ पे सोल्व हो चुके हैं। आने वाले समय में ये हमेशा चलेगी, ये बहुत सारी चीजें आप तक शेयर की जाएगी, एक बहुत ही शानदार बेस्ट कंटेंट आप तक पहुंचाया जाएगा। उसके लिए आपको अवधेश सर को भी मोटिवेट करना आपका काम है, आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है। और अवधेश सर को ही नहीं, पूरी टीम को मोटिवेट करना सिर्फ एंड सिर्फ जितने भी व्यूअर्स इस चीज को देख पा रहे हैं उन सभी का काम है। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले तो इसको ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इसको लाभ दिलाया जाए, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक फैलाया जाए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को बताया जाए, क्योंकि कंटेंट क्या चीज होती है और कंटेंट किस प्रकार से ग्रेव किया जाता है, आपको उसको सेव अपने माइंड में करना होता है। वो सारी चीजें यहाँ पे आपको सीखने को मिलती है। तो अपने ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को इसके बारे में बताएं, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करें और साथ ही साथ ज्यादा से ज्यादा अमाउंट के अंदर कमेंट्स जरूर करें, जिससे टीचर को एक मोटिवेशन मिलता है, एक संबल प्रदान होता है और वो ज्यादा एनर्जी के साथ मेहनत करने लगता है। तो इस ऐतिहासिक क्षण पर मेरी ये संदेश आप तक पहुंचाने का मन था और मैंने पहुंचाया। मैं फिर से अवधेश सर और अवधेश सर की पूरी की पूरी टेक्निकल टीम और टीएनसी की पूरी टीम और साथ ही साथ अवधेश सर की जो आप हमेशा देखते हैं जो फैन फॉलोअर्स हैं, उन सभी को मैं बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं देना चाहता हूं। आप जल्द सफल होने वाले हैं, आप एक बहुत ही अच्छी राह पर चल रहे हैं। जैसे कि अवधेश सर 5 टाइम रैंकर्स बने हैं, वैसे भी आपको भी रैंकर्स बनाने की कोशिश कर रहे हैं और वो कोशिश हमेशा सफलता में कन्वर्ट होगी। इतना ही कहने के बाद मैं मेरी वाणी को विराम देना चाहूंगा। Best of luck, thank you so much, धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी? तो मैं आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे। टीएनसी की एडवांस सीरीज में आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मेरा नाम है अवधेश कुमार और टीएनसी एडवांस सीरीज के अंदर हम अभी पढ़ रहे हैं दोस्तों फंडामेंटल ऑफ nursing. आज की जो हमारी क्लास है, एक हमने एक माइलस्टोन अचीव किया है। आज हम पहली क्लास से और आज सौवीं क्लास तक पहुंचे हैं। आज हमारी ये टीएनसी सीरीज की हंड्रेड क्लास है। क्रिकेट में तो कभी मैं शतक नहीं बना पाया, कभी इतना अच्छा नहीं खेल पाया, बट टीएनसी एडवांस सीरीज के अंदर आप लोगों का जो प्यार है, आप लोगों के जो कमेंट्स हैं, जो आप लोगों के मुझे भेजे गए जो मैसेज है, टीएनसी क्लासेस को भेजे गए मैसेज है, भोजराज सर को भेजे गए जो मैसेजेज हैं, उन्होंने जो प्यार दिखाया, उस सब का मैं आप उस सब के लिए मैं आपके प्रति शुक्रगुजार हूँ। और मुझे बहुत अच्छा लगता है कि आप लोग मेरे साथ कंटिन्यूअस एक से लेकर और सौवीं क्लास तक बने हुए हो। मैंने अपने पूरे मन से, पूरे दिल से ये मेहनत की है, कोशिश किया है दोस्तों कि जो भी टॉपिक जो आपको टफ लगे उस टॉपिक को मैंने सही करने की कोशिश की थी कि उसको सिंप्लीफाई करूँ मैं और आप लोगों को अच्छा लगे। कोशिश की थी कि आपके ज़्यादा से ज़्यादा मैं कंसेप्ट क्लियर करूं, क्योंकि एडवांस जो सीरीज़ है दोस्तों, इसका मेरा जो बेसिक था जो लाने का वो यही था कि हम ज़्यादा जो फोकस है दोस्तों कंसेप्ट पे करें। जो टॉपिक में कंसेप्ट के साथ में आपको जो शॉर्ट ट्रिक थी उसकी ज़रूरत थी, वहाँ पर मैंने आपको शॉर्ट ट्रिक भी देने की कोशिश की कि कंसेप्ट भी हो साथ में, जो शॉर्ट ट्रिक्स है दोस्तों उनके द्वारा भी हम इसको पूरा करें। सौवीं क्लास तक पहुँचने के लिए मैं आप सभी लोगों को बधाई देता हूँ, आप सभी लोगों का अभिनंदन करता हूं कि आप लोगों ने जो प्यार दिखाया उसके लिए मैं आपको बार बार धन्यवाद देना चाहता हूं। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आज कि हम पहली क्लास से सौवीं क्लास तक आज पहुंच पाए, सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के कारण। तो ये जो बधाई का जो पात्र है वो मैं नहीं हूँ, मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ तो उसका पीछे उसके पीछे जो रीज़न था, जो सपोर्ट था, वो सब आप हो और भोजराज सर हैं। मैं भोजराज सर को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। मैं कभी भी ऑनलाइन कभी तारीफ़ नहीं करता, बट मैं सच बता रहा हूँ कि भोजराज जो सर है वो बहुत अच्छे इंसान हैं। उन्होंने हमेशा बच्चों के लिए सोचा है, उन्होंने हमेशा मुझे कहा है कि सर देखो, मैं कई बार आपको पता है कि क्लासेस जो है वो नहीं ला पाता हूँ, कंटिन्यूटी में मुझे प्रॉब्लम होती है और मैं उसको एक्सेप्ट भी करता हूँ कि चाहे वो मेरी फैमिली लाइफ हो या फिर जॉब हो, उसके कारण मैं कई बार कंटिन्यू नहीं कर पाया।
जॉब के साथ साथ। लेकिन दोस्तों भोजराज सर ने हमेशा एक ही बात कही मुझे कि सर चाहे आप क्लास चाहे आप एक दो दिन नहीं लेके आओ वो चलेगा, बट आप जो कंटेंट दे रहे हो ना उसमें कभी भी कमी मत छोड़ना। कि ऐसा नहीं है कि स्टार्टिंग के अंदर जो बच्चों को लाने के लिए आपने अच्छा पढ़ाने की कोशिश की हो, आप बच्चों के कंसेप्ट जो क्लियर किए हों, लेकिन फिर आप जल्दी जल्दी आप टॉपिक्स को ख़त्म करने की या क्वेश्चंस को ख़त्म करने की आपने कोशिश की है। ऐसा मैंने कभी नहीं किया दोस्तों। सर के कहने पे ही मैंने इस बात को माना और हमेशा मैंने आप लोगों को पूरा कंटेंट देने की कोशिश की, कंसेप्ट देने की कोशिश की, शॉर्ट ट्रिक्स देने की कोशिश की कि ये जो जो भी जो जो सब्जेक्ट है दोस्तों, जो या या मैं कहूँ कि जैसे हमने मेडिकल सर्जिकल NURSING पूरा सब्जेक्ट पढ़ा है या ओबीजी पढ़ा है, या हम कहें ये जो बुक है जो कितनी टफ बुक है उसको मैंने कोशिश किया था आप लोगों के सामने सिंप्लीफाई करने की। तो मैं आप लोगों को फिर से बधाई देता हूँ। मैं सबसे ज़्यादा बधाई अगर आप अगर आप मुझे मानोगे कि मैं किसको दूंगा तो मैं भोजराज सर को देना चाहता हूँ। ये पूरा जो जो श्रेय है कि देखो सीधी बात है दोस्तों कि मैं पढ़ा रहा हूँ तो पढ़ाने के लिए मुझे प्लेटफॉर्म चाहिए, प्लेटफॉर्म मुझे टीएनसी ने दिया, भोजराज सर ने दिया। अगर मान लो भोजराज सर ये कह देते कि भाई ये जो सीरीज़ है ये हम बच्चों को पैसे में देंगे तो हम मैं मैं तो कुछ कर नहीं सकता था ना उसमें, तो फिर लेकिन सर ने कहा कि नहीं, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो बच्चों के लिए ज़रूरी हैं, कुछ बच्चे मान लो अफोर्ड नहीं कर पाते हैं तो उनके लिए हम फ्री चीज़ भी लेके आएँ, और वो भी एक ऐसी चीज़ लेके आएँ जो बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो और जो बच्चों को खुद पढ़ने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती हो। तो इसी पर्पज़ के साथ में मैं आप लोगों के लिए एडवांस सीरीज़ लेके आया था। तो मैं फिर से धन्यवाद देना चाहता हूँ आप सभी प्यारे बच्चों को जिन्होंने मुझे कई बार मोटिवेट किया है मैसेजेस भेजकर, अगर मैं क्लासेज नहीं ला पाया कि सर इसको कंटिन्यू कीजिए। हमने स्टार्ट जब किया था मैंने सोचा था कि सर जो ओबीजी जो सब्जेक्ट है वो मैं आपको कंप्लीट करवा दूंगा, लेकिन जो आप लोगों का जो प्यार था कि सर आप बाकी के जो सब्जेक्ट्स हैं वो भी लाइए, पूरी बुक को ही आपको करवाइए, कंप्लीट करवाइए। तो मैं स्टार्टिंग से हमने स्टार्ट करके बाईस क्लास तक ओबीजी पढ़ी, फिर उसके बाद में मैंने आप लोगों को एक एक करके सारे सिस्टम पढ़ाए। तो thank you so much to all my lovely students, सभी मेरे प्यारे दोस्तों को बहुत बहुत मैं कॉन्ग्रेचुलेट करता हूँ, आप लोगों को बधाई देता हूँ कि हम यहाँ तक पहुँचे हैं। Thank you so much. आज हमने एक माइलस्टोन अचीव किया, सौवीं क्लास तक हम पहुँचे। ये सब बातें मैं दिल से कह रहा हूँ, कोई ऐसा कंसेप्ट, कोई ऐसी कंटेंट नहीं है कि मैंने इसको लिख रखा है और आप लोगों के सामने बोल रहा हूँ। जो भी वर्ड मेरे जो दिल में आ रहा है दोस्तों वो मैंने बोला है। तो thank you, thank you, thank you, thank you so much सभी को कि हम यहाँ तक पहुँचे हैं और आगे भी हम कोशिश करते रहेंगे दोस्तों। देखो मैं, मेरा ये मतलब मेरा ये कंसेप्ट है या ये मेरा बेसिक है, मैं ये कहना चाहता हूँ आप लोगों को कि जो हम यहाँ तक जो पहुँचे हैं ना, मैं ये नहीं चाहता कि भाई आप लोग पाँच सौ भी क्लास तक पहुँचो या छः सौ भी क्लास तक पहुँचो। अब आपको सर ये कौन सी बात होगी, क्यों नहीं पहुँचे हम पाँच सौ भी छः सौ क्लास तक? क्योंकि मैं ये चाहता हूँ कि जब अब की बार जो ये NORCET जो आए उस NORCET के अंदर ही आप सभी लोग क्या करो दोस्तों, अपना जो सिलेक्शन है वो ले लो और आपको आगे इसकी ज़रूरत नहीं पड़े, ठीक है। क्योंकि हो सकता है कि ये इस बुक को ख़त्म करने के बाद हम अगली किसी बुक के ऊपर जाएँ, लेकिन मैं ये नहीं चाहता कि आप लोग कंटिन्यू बने रहो, हज़ारवीं क्लास तक पहुँचो। हज़ारवीं क्लास तक बच्चे ज़रूर पहुँचेंगे, लेकिन वो नए बच्चे जुड़ते जाएंगे। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं ये भगवान से दुआ करूँगा, ठीक है, प्रार्थना करूँगा आप सभी के लिए, प्रे करूँगा कि कि आप लोग जल्दी से जल्दी आप लोगों का सबका सिलेक्शन हो जाए आने वाले NORCET एग्ज़ाम के अंदर, और आप जहां आप अपना AIIMS चाहते हो वो आप सब लोगों को मिले। तो ये मेरे सबके लिए दुआ है, ठीक है, ये प्रार्थना है मेरी भगवान से कि जो भी बच्चे क्लासेस देख रहे हैं उनको इसका फ़ायदा मिले, जो भी चीज़ें हमने पढ़ी है वो एग्ज़ाम के अंदर आए, ठीक है। देखो दोस्तों, ऐसा नहीं है कि एग्ज़ाम के अंदर चीज़ें कुछ नहीं आती हैं, आएंगी तो हमारी जो बुक्स हैं उसी में से आएंगी, ठीक है। जो हमारे जो डिजीजेज हैं जो दे रखे हैं उसी से क्वेश्चंस बनेंगे, जो सब्जेक्ट है उसी से क्वेश्चंस बनेंगे। तो मैंने कोशिश किया था कि भाई कभी भी क्वेश्चन पढ़ाऊँ तो मेरा मेन मकसद ये नहीं था कि बस चार ऑप्शन करवाया और उसको ख़त्म करके कंप्लीट कर दिया। मैंने कोशिश किया कि भाई जो बच्चा मान लो किसी कारणवश कोचिंग नहीं भी ले पाया तो हमने हर एक डिजीज़ को दोस्तों, चाहे डिजीज़ कंडीशन आई हो, ओबीजी के अंदर आया हो, फंडामेंटल के अंदर कोई प्रोसीजर आया हो, मेडिकल सर्जिकल NURSING के अंदर भी फंडामेंटल के बहुत सारे प्रोसीजर हमने पढ़े, तो उसको हम इस प्रकार से पढ़े कि हमने कंप्लीट पढ़ा है, नहीं न सिर्फ हम एम सी क्यूज़ तक ही रुके कि भाई एम सी क्यूज़ के अंदर दे रखा है तो बस उसका जो आंसर निकलना चाहिए वो नहीं। मैंने कोशिश किया उससे उससे रिलेटेड भी अगर कोई भी क्वेश्चन कभी भी आएगा आपके एग्जाम में तो आप उसे क्लियर कर पाओगे। तो लास्ट में आप सभी को फिर से धन्यवाद देना चाहता हूँ, भोजराज सर को धन्यवाद देना चाहता हूँ, thank you so much सभी को। अब हम बात करते हैं कि अभी तक हमने जो एडवांस सीरीज दोस्तों उसके अंदर हमने क्या क्या पढ़ा है। तो सबसे पहले मैंने दोस्तों स्टार्ट किया था जब एडवांस सीरीज को, तो हमने ओबीजी जो सब्जेक्ट है उसी से स्टार्ट किया था। ओबीजी सब्जेक्ट को हमने पूरा किया। इसके बाद में दोस्तों हमने जो एंडोक्राइन जो सिस्टम है, जो कि सबसे ज़्यादा कंसेप्ट बेस्ड सिस्टम माना जाता है, जिसके अंदर हर एक क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन जो है उसका एक रीज़न होता है, क्या होता है वो मैंने आपको पूरे डिटेल में पढ़ाने की कोशिश की थी। जो बच्चे नए हैं वो पूरी पुरानी जो क्लासेज है दोस्तों वहाँ पर जाकर आप देख सकते हो। उसके बाद में हमने पढ़ा था दोस्तों musculoskeletal system and nervous system, ये एक्चुअली में पूरा एक ही पार्ट है उस बुक के अंदर, तो उस हिसाब से हमने पढ़ा था। तो नर्वस सिस्टम पढ़ा, नर्वस सिस्टम के साथ में दोस्तों हमारा इसमें मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम भी था, तो मस्कुलो जो स्केलेटन जो सिस्टम है दोस्तों वो पढ़ा हमने। इसके बाद में मैंने मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम के बाद में दोस्तों मैंने आपको पढ़ाया था, इसी के अंदर हमने आई और ईयर भी पढ़ा था, आई एंड ईयर। इसके अलावा दोस्तों हमने रेस्पिरेटरी जो सिस्टम है वो पढ़ा है, रेस्पिरेटरी सिस्टम पढ़ा है। इसके अलावा रीनल सिस्टम पढ़ा है, जीआई ट्रैक्ट पढ़ा हमने, जो जीआई ट्रैक्ट है वो पढ़ा दोस्तों। इसके साथ में जीआई ट्रैक्ट में ही हमारी न्यूट्रिशन भी पढ़ी थी हमने, तो जो न्यूट्रिशन है दोस्तों वो भी हमने पढ़ा। इसके अलावा दोस्तों मैंने आपको इंटीग्यूमेंट्री जो सिस्टम है वो भी पढ़ाया है, इंटीग्यूमेंट्री सिस्टम। तो ये सारी चीज़ें अभी तक हम पढ़ चुके हैं। और अभी जो हमारा जो चल रहा है दोस्तों वो चल रहा है हमारा फंडामेंटल ऑफ NURSING, जिसकी शायद अब तीन चार क्लासेज और होंगी फिर ये कंप्लीट हो जाएगा हमारा। तो इसके बाद में हमने पढ़ा था फंडामेंटल ऑफ NURSING. तो ये सब चीज़ें हमने अभी तक क्लियर कर ली हैं दोस्तों। आगे भी हम जो कंप्लीट जो सिलेबस उसको करने का पूरी ट्राई करेंगे, कोशिश करेंगे कि जो भी सब्जेक्ट जो बच गए, मेन जो चीज़ें बच रही हैं इस बुक के अकॉर्डिंग। देखो जैसे वैसे सब्जेक्ट में तो कम्युनिटी भी आता है, लेकिन इस बुक में इतना पार्ट दे नहीं रखा, तो बाकी जो चीज़ें बच रही हैं अभी हमारे पास, एक तो मेन बच रहा है हमारे पास साइकेट्रिक बच रही है। मैं साइकेट्रिक को अलग तरीके से पढ़ाऊंगा क्योंकि ज़्यादातर साइकेट्रिक के अंदर जो, जो एम सी क्यूज़ जो आते हैं दोस्तों वो जो एनक्लेक्स बेस्ड एमसीक्यूज कम आते हैं और सब्जेक्ट की कंपेयर में अगर हम बात करें। और आजकल दोस्तों आप देख सकते हो कि बहुत सारे जो क्वेश्चन हैं दोस्तों वो डायरेक्टली जो एनक्लेक्स की जो बुक्स हैं उससे पूछे जा रहे हैं। आप पिछला जो norcet है वो देख सकते हो, अभी जो एग्जाम हुआ था इसरो का उसमें देखो आप कितने सारे क्वेश्चन ऐसे आए हैं जिनमें ऑप्शन है ना वो भी चेंज नहीं किए हैं ना। तो लेकिन साइकेट्री जो सब्जेक्ट है ना उसमें थोड़ा सा एक अलग सिस्टम होता है। साइकेट्री सब्जेक्ट के अंदर जो क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं ना वो ज़्यादातर एनक्लेक्स बेस्ड कम पूछे जाते हैं, ठीक है। और ज़्यादातर जो सब्जेक्ट है उसको अकेडमिक जो प्रोस्पेक्टिव है उससे पूछा जाता है। मैं आपको जब पढ़ाऊंगा जब आपको समझाऊंगा कि मैं क्या डिफरेंस होता है, और अगर कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी आए अगर जो एनक्लेक्स बेस्ड है तो वो भी मैं आपको इसमें क्या करवा दूंगा दोस्तों, कंप्लीट करवा दूंगा। एक तो मेन हमारी साइकेट्री बच रही है, एक दोस्तों मेन सब्जेक्ट बच रहा है हमारा पीडिएट्रिक, पीडिएट्रिक सब्जेक्ट बच रहा है, और एक हमारे इसके अंदर बच रहा है दोस्तों कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम, कार्डियोवैस्कुलर। फिर इसके बाद में हमारा जो ये, ये जो बुक है लगभग हमारी ख़त्म हो जाएगी। बाकी की चीज़ें जैसे कुछ चीज़ें आपको पढ़नी पड़ेंगी, जैसे जो कम्युनिटी जो सब्जेक्ट है दोस्तों वो सर सुरेश सर वैसे पढ़ाते ही हैं आप लोगों को सी एच ओ के लिए। तो अगर हमें लास्ट में अगर टाइम मिलता है, कोशिश करूँगा, अभी तो मैं कह नहीं सकता क्योंकि बहुत कम टाइम बच रहा है, तो इस हिसाब से हम कम्युनिटी तक शायद पहुँच नहीं पाएंगे। बट बाकी के जो सब्जेक्ट हैं जो कि इस बुक के अंदर दे रखे हैं, जो कि एडवांस सीरीज का जो बेसिक है वही हम इसी बुक को पढ़ रहे हैं। तो मैं साइकेट्रिक, पीडिएट्रिक और जो कार्डियोवास्कुलर जो सिस्टम है दोस्तों उसको हम पढ़ेंगे आगे। अब बिना कोई टाइम वेस्ट के आज के हम क्लास स्टार्ट करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है, कई सारी कंसेप्ट आपके पास क्लियर करूंगा जो आप लोगों को बहुत प्रॉब्लम होती है। सबसे पहला जो क्वेश्चन जो आज का जो आएगा दोस्तों, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट जो आएगा वो टीटी से रिलेटेड आएगा। टीटी बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग है, हर कई सारे ऐसे हॉस्पिटल हैं दोस्तों उनमें भी गलत तरीके से जो टीटी के जो इंजेक्शन है उसके बारे में पता ही नहीं रहता कि भाई किस प्रकार से लगना चाहिए। आज उस हम उस बारे में हम बात करेंगे कि भाई किस प्रकार से जो टिटनस का जो इंजेक्शन है वो लगाया जाना चाहिए, किस पर्सन को लगाया जाना चाहिए, कैसे लगाया जाना चाहिए, टिटनस से इम्यूनो जो ग्लोबुलिन होती है वो क्या होती है, तो उन सब के बारे में हम क्या करेंगे आज डिस्कस करेंगे। हमारे सामने पहला जो क्वेश्चन आज की क्लास का वो है एक client who was expose to hepatitis, ठीक है। हेपेटाइटिस भी मैंने आपको पूरा पढ़ा रखा है, आप जीआई ट्रैक्ट में अंदर जाकर देख सकते हो, जितने भी हेपेटाइटिस के जो टाइप है दोस्तों वो हमने डिटेल में पढ़ रखे हैं। तो अभी हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं इसको वापस से आपको पूरा पढ़ाऊँ तो आपका टाइम वेस्ट होगा, क्योंकि एग्जाम भी आपको बहुत पास आ रहा है। तो जो मेन जो फोकस है उसके ऊपर पढ़ेंगे हम क्या है। तो एक client who was expose to hepatitis A, ठीक है, हेपेटाइटिस ए है, ask why an injection of gamma globulin is needed. Hepatitis A का अगर कोई भी क्लाइंट दोस्तों अगर हेपेटाइटिस ए से एक्सपोज्ड हुआ है तो उसको इंजेक्शन दिया जाता है किसका, गामा ग्लोबुलिन का। अब यहाँ पर ये पूछा जा रहा है भाई गामा ग्लोबुलिन का इंजेक्शन क्यों दिया जाता है। अब आज का क्वेश्चन नंबर वन मेरा ये बनता है आप लोगों के लिए कि कौन कौन से हेपेटाइटिस ऐसे होते हैं जो कि फीको ओरल रूट से ट्रांसमिट होते हैं, फीको ओरल रूट। तो ये क्वेश्चन आपको मुझे बताना है आज का पहला क्वेश्चन कि फीको ओरल रूट से ट्रांसफर होने वाले जो मोड ऑफ ट्रांसमिशन जिनका फीको ओरल रूट है, कौन कौन से हेपेटाइटिस के टाइप है, ठीक है, जितने भी हेपेटाइटिस के टाइप है उसमें से बताना है आप मुझे।
तो एक क्लाइंट है जो हेपेटाइटिस ए से क्या हुआ एक्सपोज्ड हुआ है। अब ये पूछ रहा है भाई क्यों दिया जाता है गामा ग्लोबुलिन का injection. Before responding what should the nurse consider about how it provide passive immunity. अब इसमें ये बताया जा रहा है कि भाई ये कैसी इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है दोस्तों, पैसिव इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है, ठीक है। इम्यूनिटी का जो टॉपिक है अर्जुन सर ने आपको करवा रखा है, पूरी डिटेल में आप जाकर देख सकते हो। टीएनसी एक्सप्रेस क्लास के अंदर आपको इम्यूनिटी मिल जाएगा, तो आप वहाँ पर जाकर देख सकते हो। मैं जो भी चीज़ें बताता हूँ ना आपको एडवांस सीरीज के अंदर, कभी भी ऐसे नहीं बताता कि भाई आप परचेज करके खरीदो वो करो। मुझे पता है कुछ बच्चे हैं जिन्होंने परचेज कर रखा है और कुछ ऐसे बच्चे जो कर नहीं पाते हैं, तो आप, आपके लिए मैं हमेशा अगर कोई लिंक बताता हूँ दोस्तों तो ऐसे बताता हूँ कि जो कि आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो पूरा इम्यूनिटी सर ने पढ़ा रखा है बहुत अच्छे से डिटेल में, तो आप वहाँ पर जाकर अर्जुन सर की टीएनसी एक्सप्रेस में इम्यूनिटी देख सकते हो। अब आपको पता ही है दोस्तों कि जो इम्यूनोग्लोबुलिन जो होती हैं या गामा ग्लोबुलिन होती हैं, डायरेक्टली क्या होती है दोस्तों, एंटीबॉडीज होती हैं। ये डायरेक्टली क्या होती हैं, एंटीबॉडीज होती हैं। तो डायरेक्टली हम बॉडी के अंदर क्या दे रहे हैं दोस्तों, एंटीबॉडीज ही दे रहे हैं। जबकि वैक्सीन के अंदर क्या दिया जाता है दोस्तों, एंटीजन दिया जाता है। वो एंटीजन बाद में क्या बनाता है, एंटीबॉडी बनाता है। जबकि गामा ग्लोबुलिन डायरेक्टली क्या है दोस्तों, एंटीबॉडीज है। तो एंटीबॉडी डायरेक्टली बॉडी में आ गई तो कोई भी एंटीजन जब आएगा तो उसको क्या करेंगे दोस्तों, वो न्यूट्रलाइज करेंगे। तो इस क्वेश्चन में बस यही पूछा कि भाई कैसे जो गामा ग्लोबुलिन है वो पैसिव इम्यूनिटी कैसे प्रोवाइड करता है, इस बारे में पूछा गया है। तो गामा ग्लोबुलिन एंटीबॉडीज हो गई पहली बात। दूसरी बात डायरेक्टली क्या करेंगे दोस्तों, ये इम्यूनिटी को बूस्ट करेंगे। डायरेक्टली एंटीबॉडीज हैं तो कोई भी एंटीजन आएगा तो उसको क्या करेंगे दोस्तों, ये न्यूट्रलाइज करने का क्या करेंगे, काम करेंगे। तो अब इसमें पहला जो ऑप्शन दे रखा है वो क्या दे रखा है, it increase production of short lived antibodies. कि ये क्या करता है दोस्तों, जो शॉर्ट लिव्ड जिसके शॉर्ट स्पान होता है, हाफ लाइफ कम होता है, ऐसी एंटीबॉडीज का क्या करता है दोस्तों, ये इंक्रीज करता है प्रोडक्शन को, ठीक है। तो ये पहला ऑप्शन दे रखा है। तो मैंने आपको बताया कि भाई इंक्रीज नहीं करता है प्रोडक्शन को, खुद ही एंटीबॉडी है ये। ऐसे नहीं है कि भाई इसको देंगे और एंटीबॉडी का क्या होगा दोस्तों, प्रोडक्शन इंक्रीज होगा। जैसे वैक्सीनेशन के केसेस में क्या होता है, एंटीजन देते हैं फिर वो क्या बनाती हैं दोस्तों, एंटीबॉडीज बनाती हैं। बट इम्यूनोग्लोबुलिन खुद ही एंटीबॉडीज की तरह काम कर रही है, एंटीबॉडीज ही हैं ये। तो डायरेक्टली क्या करेंगे दोस्तों, ये एंटीजन के ऊपर अटैक करेंगे, उनको क्या करेंगे, न्यूट्रलाइज करेंगे। तो पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, गलत हो जाएगा। सेकंड जो ऑप्शन वो क्या दे रखा है, it accelerates antigen antibody union at the hepatic site, ठीक है, जहां पर ये बाइंड होती हैं दोस्तों, हिपेटिक जो साइट है, ठीक है, क्योंकि हेपेटाइटिस ए के बारे में पूछा है, तो वो जो साइट जो होती है उसके ऊपर क्या करते हैं, एंटीजन और एंटीबॉडी जब जुड़ती हैं तो उसको क्या करती है दोस्तों, इंक्रीज करती है। तो ये भी बिल्कुल गलत है, इंक्रीज नहीं करती, खुद एंटीबॉडीज ही हैं ये, ठीक है, कोई एसिलरेशन का काम नहीं करेंगी ये, खुद जाके बाइंड होंगी, एसिलरेशन करने का कोई काम नहीं करती है, तो ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। थर्ड क्या दे रखा था, lymphatic system is stimulated to produce antibodies, कि भाई एंटीबॉडीज के प्रोडक्शन को क्या करती है, लिम्फेटिक सिस्टम के द्वारा ही क्या करती है दोस्तों, एसिलरेट करती है, इंक्रीज करती है। तो ऐसे इंक्रीज नहीं करती, डायरेक्टली खुद ही एंटीबॉडी है, तो ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो राइट जो आंसर होगा दोस्तों इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, the antigen is neutralised by the antibodies that is supplied. मतलब जब हम गामा ग्लोबुलिन दे रहे हैं तो उस पेशेंट को एक्चुअली में हम एंटीबॉडीज दे रहे हैं, और एंटीबॉडी देने के कारण क्या होगा, जब एंटीजन जो बॉडी के अंदर प्रेजेंट है हेपेटाइटिस ए का, वो क्या करेगा दोस्तों, वो एंटीबॉडी उसके, उसके साथ बाइंड होगा और उसको क्या करेगा दोस्तों, न्यूट्रलाइज करेगा। जो एंटीबॉडी हम दे रहे हैं वो बाहर से दे रहे हैं तो हम सप्लाई कर रहे हैं उसको। तो सिंपल सी बात है कि भाई गामा ग्लोबुलिन इसलिए दी जाती है ताकि ये वहां पर प्रेजेंट जो एंटीजन है उसको क्या कर सके दोस्तों, न्यूट्रलाइज कर सके। तो यही इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो fourth is the right answer of this question. अब इसको लिख लेते हैं एक बार हम।
तो इसको लिख लो, हेपेटाइटिस ए में, हेपेटाइटिस ए के पेशेंट को, पीटी मतलब पेशेंट को गामा ग्लोबुलिन, गामा ग्लोबुलिन दी जाती हैं, गामा ग्लोबुलिन दी जाती हैं। ये गामा ग्लोबुलिन, ये गामा ग्लोब्यूलिन, पिछली क्लास में हमने वैसे भी ग्लोब्यूलिन की बात की है, एंटीजन को, एंटीजन को न्यूट्रलाइज करती हैं, एंटीजन, ठीक है, एंटीजन को क्या करती हैं दोस्तों, ये न्यूट्रलाइज करती हैं, एंटीजन को न्यूट्रलाइज करती हैं, न्यूट्रलाइज करती हैं, ठीक है, तो इसलिए देते हैं हम इसको, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज की हमारी क्लास का, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग है, तो उस कंसेप्ट को हमें क्लियर करना है सबसे पहला तो कि भाई जो कंफ्यूजन जो रहता है ना कि भाई टिटनस के इंजेक्शन, आप खुद सोचो कि टिटनस के इंजेक्शन तो आपकी कम्युनिटी में भी दोस्तों किसी का भी हाथ कट जाता है, कुछ भी हो जाता है, ट्रॉमा होता है, तो उसको टिटनस के इंजेक्शन लगाया जाता है, लेकिन कब लगाया जाना चाहिए, किसको नहीं लगाया जाना चाहिए, तो उसके बारे में बहुत कंफ्यूजिंग है ये, है ना। और कई बार इम्यूनोग्लोबुलिन पूछ लेते हैं कि भाई इम्यूनोग्लोबुलिन कब देना चाहिए नहीं देना चाहिए, तो सबके बारे में आज हम बात करेंगे अच्छे से। तो दूसरा क्वेश्चन है आज का हमारी क्लास का, इसके बारे में पढ़ते हैं। एक client is admitted to the emergency department. एक क्लाइंट है दोस्तों वो एडमिट हुआ है किसमें, इमरजेंसी डिपार्टमेंट में, विद ए कंटामिनेटेड वुंड। देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, ये जो वर्ड है कंटामिनेटेड वुंड, ये हमारे बहुत काम का है। और आगे अगर मैं ये नहीं कह रहा कि बस इस क्वेश्चन से मैं देखो मैं हमेशा है ना इस पे फोकस मैंने कभी किया भी नहीं कि भाई इस क्वेश्चन का आंसर निकल के आ जाए। मैं ये चाहता हूँ कि कोई भी क्वेश्चन पूछे ना तो उसका आंसर आना चाहिए, अगर टिटनेस टिटनेस से रिलेटेड आपसे पूछा जाता है तो। अब यहाँ पर कंटामिनेटेड वुंड दे रखा है, तो अब कंटामिनेटेड वुंड हो कोई भी रीजन हो, कैसे टिटनेस के इंजेक्शन लगा जाता है उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन कंटामिनेटेड है या नहीं है वुंड, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है टिटनेस के इंजेक्शन लगाने के लिए। The client is a poor historian. Poor historian का मतलब यहाँ पर दोस्तों इस वर्ड से ये दे रखा है कि भाई इस क्लाइंट को ना पता ही नहीं है कि भाई मेरे इंजेक्शन लगे हैं नहीं लगे हैं, क्या है क्या हुआ है। उसे पूछा कि भाई तुम्हें पता है कि ऊपर पता नहीं इंजेक्शन लगते तो थे, टिटनेस का लगाया है नहीं लगा, तो मतलब कि क्लाइंट जो है ना अननोन है दोस्तों। And the nurse realise that it is impossible to determine whether the client is immunised against tetanus. Nurse ने काफ़ी कोशिश कर ली कि भाई बताओ आपके पास कोई कार्ड है, कोई ऐसी चीज़ है, पिछले कब लगाया है, एक साल पहले लगाया है, पाँच साल पहले लगाया है, दस साल पहले लगाया है, जन्म पे लगे थे नहीं लगे, तो उस क्लाइंट को कुछ नहीं पता, ठीक है। और नर्स को ये बात पता भी लग गई कि जो क्लाइंट है ना दोस्तों उसको पता ही नहीं है कि वो इम्यूनाइज्ड है या नहीं है।
तो ये इम्पॉसिबल हो गया नर्स के लिए पता लगाना। Which medication does the nurse expect, अब हम देखो मेडिकेशन तो हम तो देंगे नहीं, वो तो कौन प्रेस्क्राइब करेगा, डॉक्टर प्रेस्क्राइब करेगा। तो हम क्या करेंगे इसके लिए एक्सपेक्ट करेंगे हम कि ये ऐसे अनुमान लगाएंगे कि भाई ऐसा होगा। तो which medication does the nurse expect the health care provider to prescribe because it will produce passive immunity. देखो पहली चीज ऐसी मेडिकेशन पूछ रहा है ये, पहली बात तो मेडिकेशन है तो ऐसी मेडिकेशन पूछ रहा है दोस्तों कि जो कौन सी इम्यूनिटी प्रोवाइड करनी चाहिए, पैसिव इम्यूनिटी प्रोवाइड करना चाहिए। पहली चीज ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इतना अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों कि इसने जो डिटेल दी है ना उसे हमारे कई सारे जो आंसर को देने में हेल्प करेगा। पहली चीज ध्यान रखना कि भाई ये ऐसी चीज पूछ रहा है कि जो पैसिव इम्यूनिटी देना चाहिए, पैसिव इम्यूनिटी जरूर देना चाहिए वो, ठीक है। मतलब कि डायरेक्टली हम क्या देंगे दोस्तों, एंटीबॉडीज देंगे, ये हो गया पैसिव इम्यूनिटी। एक्टिव इम्यूनिटी मतलब हम एंटीजन इंट्रोड्यूस करेंगे और वो एंटीजन क्या करेगा दोस्तों, एंटीबॉडीज बनाएगा। लेकिन यहाँ पर डायरेक्टली हम एंटीबॉडी दे रहे हैं तो वो क्या कहलाएगी, पैसिव इम्यूनिटी कहलाएगी। नेक्स्ट क्या दे रखा है, और several weeks with minimal danger of an allergic reaction, ये लाइन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात दोस्तों, उस क्लाइंट को ना इस क्वेश्चन के दो आंसर हो सकते थे अगर यहां पर यह नहीं लिखा हुआ होता कि minimal danger of an allergic reaction, ये भी मैं आपको समझाऊंगा। भाई इस क्लाइंट को है ना, आप ये कोशिश करो कि भाई इस क्लाइंट को जो आप मेडिकेशन इसको दोगे ना उससे, उससे क्या होना चाहिए दोस्तों, एलर्जिक रिएक्शन मिनिमल होना चाहिए। तो मिनिमल एलर्जिक रिएक्शन। दूसरी चीज हमें ये पता लगी कि मिनिमल एलर्जिक रिएक्शन होना चाहिए। और तीसरी चीज क्या पता लगी दोस्तों कि जो क्लाइंट वो क्या है, अननोन है, ठीक है, वो पहले स्टार्टिंग में हमने बता दिया था। और चौथी चीज क्या पता चली कि जो वुंड है वो क्या है, कंटामिनेटेड है, कंटामिनेटेड, कंटामिनेटेड, कंटामिनेटेड वुंड। इस क्वेश्चन से हमें ये चार चीजों का पता लगा है कि हमें क्लाइंट को ऐसी मेडिकेशन देनी है जो पैसिव इम्यूनिटी दे, दूसरा वो मेडिकेशन एलर्जी भी नहीं करनी चाहिए, क्लाइंट को हमें हिस्ट्री भी नहीं पता है क्या है, और चौथी चीज क्या है दोस्तों कि जो कंटामिनेटेड वुंड है, जो क्लाइंट को जो वुंड हुआ है दोस्तों वो कैसा हुआ है, कंटामिनेटेड हुआ है। तो अब हम इस बारे में बात करते हैं। टिटनस देने के लिए है ना दोस्तों चार प्रकार की कैटेगरीज बनाई गई हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है आपको भाई कौन कौन सी कैटेगरीज होती हैं टिटनस देने के लिए। तो टिटनस के लिए चार कैटेगरीज बनाई गई हैं, इन चारों कैटेगरी को आपको याद करना पड़ेगा क्योंकि कोई भी जो क्वेश्चन जब आएगा ना दोस्तों तो वो क्वेश्चन आपका तभी सोल्व होगा जब आपको चारों कैटेगरी पता होंगी। अगर आपको चारों कैटेगरी नहीं पता तो आप इस क्वेश्चन को क्या नहीं कर सकते दोस्तों, सोल्व नहीं कर सकते। चार कैटेगरी में बांटा गया है, किसी भी पेशेंट को अगर आपको टिटनस का इंजेक्शन देना है तो उनको चार कैटेगरी में से किसी एक कैटेगरी में आपको क्लाइंट को क्या करना होगा दोस्तों, बैठाना होगा, शिफ्ट करना होगा। पहला, पहली जो कैटेगरी, इसको कैटेगरी को भी हम ऐसे बांटते हैं ए बी सी और डी, ठीक है। ये दे रखा है, ऐसे नहीं है कि भाई फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ लिख दोगे, नहीं, ये चार कैटेगरी है। कैटेगरी ए है, कैटेगरी ए है, कैटेगरी बी है, कैटेगरी सी है और ए क्या है दोस्तों, कैटेगरी डी है, ठीक है। ये चार कैटेगरी है और चारों कैटेगरी को आपको पता होना चाहिए। अब देखो पहली जो कैटेगरी जो दे रखी है ना दोस्तों, ऐसे क्लाइंट हम इंक्लूड करेंगे। अब हम इस क्लाइंट का भी देखेंगे कि भाई कौन सी कैटेगरी के अंदर आएगा, ठीक है। पहली कम्युनिटी, पहली जो कैटेगरी है उसके अंदर हम ये देखेंगे कि इसमें वो क्लाइंट इंक्लूड किए जाते हैं जिनका immunisation, full immunisation, complete immunisation हुआ है विद इन फाइव ईयर। तो फुल इम्यूनाइजेशन हुआ हो, सब कुछ समझाऊंगा, टेंशन मत करो, अभी आप मेरे साथ बने रहो बस। जब ये क्वेश्चन खत्म होगा तब तक आप प्रॉपर एकदम समझ जाओगे कि भाई कब लगाना चाहिए कब नहीं लगाना चाहिए। फुल इम्यूनाइजेशन होना चाहिए within five year, within, ये विद है, ठीक है, सी के ऊपर लगा विद इन फाइव ईयर्स। मतलब ऐसे भाई कोई, कोई, कोई क्लाइंट आया, उसको आपने पूछा तो वो कह रहा है कि भाई पाँच साल के अंदर अंदर मेरा क्या हुआ है, फुल इम्यूनाइजेशन हुआ है। अब फुल इम्यूनाइजेशन को मैं समझाऊंगा, मुझे पता है कि कुछ बच्चे ये नहीं समझ पाएंगे सर फुल इम्यूनाइजेशन का मीनिंग क्या है, तो वो मैं समझा दूंगा आपको। तो पहली कैटेगरी क्या है, फुल इम्यूनाइजेशन हुआ हो विद इन फाइव ईयर्स। दूसरी जो कैटेगरी है दोस्तों कि फुल इम्यूनाइजेशन हुआ है उसका, उसका भी फुल इम्यूनाइजेशन हुआ हो, फुल इम्यूनाइजेशन पांच साल से तो ज्यादा हो गए हूं लेकिन दस साल से कम हुआ। वो कह रहा है कि भाई मैंने करवा रखा है, मेरा फुल इम्यूनाइजेशन हो गया है, मेरे मैं सात, सात साल हो गए लेकिन मुझे फुल इम्यूनाइजेशन करवाई हुई, टिटनस के पूरा इम्यूनाइजेशन मेरा हो गया है लेकिन सात साल पहले हुआ था। तो क्या हुआ, पांच साल से तो ज्यादा हो, मोर देन फाइव ईयर हो, लेकिन दस साल से क्या होना चाहिए दोस्तों, कम होना चाहिए, लेस देन टेन ईयर्स होना चाहिए। तो ये दूसरी कैटेगरी बन गई। तीसरी कैटेगरी कौन सी कैटेगरी बन गई दोस्तों, उसका भी क्या हुआ हुआ है, फुल इम्यूनाइजेशन हुआ हुआ है, फुल इम्यूनाइजेशन, फुल इम्यूनाइजेशन हुआ हुआ है, लेकिन उसका जो टाइम पीरियड जो है ना वो क्या है, देखो यहाँ पांच साल से दस साल के बीच में है, तो वो दस साल से क्या हो जाएगा दोस्तों, ज्यादा हो जाएगा। तो फुल इम्यूनाइजेशन हुआ हुआ है लेकिन दस साल पहले हुआ हुआ है, तो more than ten years ago. और चौथी जो कैटेगरी है जिसको भाई पता ही नहीं है कि भाई क्या है क्या नहीं लगा है, पूरा हुआ है या नहीं हुआ है, कंप्लीट नहीं हुआ इम्यूनाइजेशन, तो चौथी जो कैटेगरी दोस्तों उसको हम बोलेंगे अननोन कैटेगरी, ठीक है। या फिर ऐसे व्यक्ति जिसने इम्यूनाइजेशन नहीं किया है, तो never taken full immunisation, never taken immunisation. जिसको नहीं पता ना उसको भी हम कैटेगरी डी में ही रखेंगे। जो ऐसे कहते हैं भाई मुझे नहीं पता, तो उसको भी हम उसी में रखेंगे, और जिसने इम्यूनाइजेशन नहीं लिया है ना दोस्तों उसे भी हम किस में रखेंगे, कैटेगरी डी के अंदर ही रखेंगे। तो अननोन और नेवर। अब ये चारों कैटेगरी आपको अगर पता है ना तो आप अच्छे से इसको समझ सकते हो। अब इस चार कैटेगरी को समझने में सबसे पहली जो मुश्किल जो आपको आएगी ना दोस्तों, वो सबसे पहले आएगी फुल इम्यूनाइजेशन को समझना कि भाई फुल इम्यूनाइजेशन का मतलब क्या है, तो वो समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि अगर, अगर आपको फुल इम्यूनाइजेशन पता लग गया ना तो आप समझ जाओगे कि भाई ये क्लाइंट, क्योंकि आप उससे पूछोगे ना भाई फुल इम्यूनाइजेशन क्या है, अब फुल इम्यूनाइजेशन का मीनिंग क्या है। अब आप लोगों को लग रहा होगा भाई फुल इम्यूनाइजेशन मतलब कि भाई उसने टिटनेस के दो इंजेक्शन लगवा लिए, एक लगवा लिया, चार लगवा लिए, कैसे लगवा लिए, तो वो हम बात करते हैं। सबसे पहले तो आप समझो फुल इम्यूनाइजेशन को क्या होता है। फुल इम्यूनाइजेशन, फुल भी लिखा हो सकता है या कंप्लीट भी लिखा हो सकता है ना। देखो हम जानते हैं दोस्तों कि जन्म के समय हम टिटनस का इंजेक्शन लगाते हैं, कितने वीक पे लगाते हैं, सिक्स वीक पे लगाते हैं। इसके बाद में टेन वीक पे लगाया जाता है, टेन वीक पे। फिर उसके बाद में फोर्टीन जो वीक है उस पर लगाया जाता है। छः, दस और चौदह आपको सबको पता है, डेढ़, ढाई और साढ़े तीन महीने के ऊपर लगाया जाता है, तो छः, दस और चौदह। इसके बाद में सोलह से चौबीस मंथ के ऊपर लगाया जाता है, तो सिक्सटीन टू ट्वेंटी फोर जो मंथ है दोस्तों उसके ऊपर भी लगाते हैं हम, ठीक है। और एक हम कब लगाते हैं, जब पाँच साल का हो जाता है वो, तो पाँच से छः साल के बीच में कब लगाते हैं मैं बता दूंगा। एक हम लगाते हैं दोस्तों दस साल पे और फिर एक लगाते हैं हम सोलह साल पे। ये इंडिया के अकॉर्डिंग है, ठीक है, इंडिया के अकॉर्डिंग ध्यान रखना। डब्ल्यू एच ओ को थोड़ा सा अलग है, मैं समझा दूंगा वो भी आपको। सिक्स वीक के ऊपर लगाया जाता है, आपको सबको पता ही है। आजकल पेंटावेलेंट वैक्सीन लगाई जाती है डायरेक्टली, ऐसा तो नहीं कि भाई टिटनस का इंजेक्शन लगाया जाता है, पेंटावेलेंट डीपीटी के साथ में इंक्लूड करते हैं, मैं बता दूंगा कौन कौन से आते हैं पेंटावेलेंट में। तो सिक्स वीक के ऊपर कौन सा लगाते हैं हम, पेंटावेलेंट लगाते हैं। तो ये लो पेंटावेलेंट, तो पेंटावेलेंट के अंदर टीटी भी इंक्लूड होता है, ठीक है। पेंटावेलेंट आप सबको पता है हेपेटाइटिस बी होता है, ह्यूमन इन्फ्लुएंजा होता है और आपके डीपीटी होता है। तो पांच होते हैं, पेंटा मतलब पांच हो गए, पांच वैक्सीन को क्या करता है दोस्तों, कवर करता है, ठीक है। हीमोफिलस जो इन्फ्लुएंजा जो वैक्सीन लगाई जाती है दोस्तों बी, वो लगाई जाती है, हेपेटाइटिस बी लगाया जाता है, इसके अलावा आपकी जो डीपीटी है वो लगाया जाता है। तो डीपीटी तीन आ गए, डिप्थीरिया, पर्टुसिस और टिटनस तीन, तो ये हो गए। चौथा आपका जो इन्फ्लुएंजा है वो हो गई, और पांचवा क्या हो गया दोस्तों, हेपेटाइटिस बी, ठीक है। हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा है, पूरा नाम आप सबको पता है, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा बी है बोलते हैं उसको। तो पेंटावेलेंट सिक्स वीक पे लगाया जाता है, फिर दस वीक पे दोबारा से पेंटावेलेंट लगाया जाता है, फिर चौदह वीक पे भी क्या लगाते हैं दोस्तों, पेंटावेलेंट लगाते हैं। तीन बार हम पेंटावेलेंट लगाते हैं। फिर उसके बाद में जब सोलह से चौबीस महीने और पाँच से छः आता है तब हम डीपीटी देते हैं दोस्तों। क्या लगाते हैं हम, डीपीटी के बूस्टर। तो डीपीटी का पहला बूस्टर, तो डीपीटी का पहला बूस्टर लगा रहे हैं तो उसमें टिटनस भी है, डिप्थीरिया, पर्टुसिस, टिटनस, तो डीपीटी बूस्टर फर्स्ट और फिर DPT booster second, DPT booster second, booster second. फिर दस साल के ऊपर पहले तो डायरेक्टली क्या लगाते थे हम, टिटनस लगाते थे, आजकल हम टीडी का लगाते हैं, डिप्थीरिया भी इसमें इंक्लूड करते हैं, तो टीडी फर्स्ट लगा मान लो, इसको टीडी सेकंड मान लो, टीडी सेकंड। तो इस प्रकार से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात, ये सात वैक्सीन जिस भी पर्सन ने ले रखी है ना, उसको हम कि, किस नाम से जानेंगे दोस्तों, फुल इम्यूनाइजेशन के नाम से जानेंगे या कंप्लीट इम्यूनाइजेशन के नाम से जानते हैं। ये सातों वैक्सीन वैक्सीन जिसने ले रखी हैं वो ही क्या कहलाएगा दोस्तों, फुल इम्यूनाइजेशन या कंप्लीट इम्यूनाइजेशन कहलाएगा अकॉर्डिंग टू इंडिया, ठीक है। अब मैंने इनको कैटेगरी को देखो जिस प्रकार से लिख रखा है ना उसको आप समझो। स्टार्टिंग के जो तीनों लिख रखे हैं ना, छह, दस और चौदह, इसमें पेंटावेलेंट लग रही है इसलिए मैंने ऊपर लिख दिया। इसके बाद में सोलह से चौबीस और पाँच से में डीपीटी लग रही है तो डीपीटी बूस्टर लग रही है तो इसको मैंने साथ लिख दिया, और यहाँ पर टीडी लग रही है बूस्टर। तो ये जो सातों वैक्सीन जिस भी पर्सन ने ले रखी है दोस्तों वो क्या कहलाएगा, कंप्लीट इम्यूनाइजेशन कहलाएगा। वो क्या कहलाएगा, कंप्लीट इम्यूनाइजेशन।
हम कई सारे क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे। मैं ऐसा भी क्वेश्चन डिस्कस करूंगा दोस्तों, सोचो कि कोई पर्सन है, एडल्ट है, उसने कभी वैक्सीनेशन करवाया नहीं और वो चाहता है कि मैं टिटनेस का पूरा इम्यूनाइजेशन, उसको कुछ इंजरी नहीं हुई है, कुछ भी नहीं हुआ है, लेकिन वो आया आपके पास हॉस्पिटल में आके ये कहे कि भाई मुझे, मेरे तो है ना टिटनेस का आज तक इंजेक्शन नहीं लगा, मेरा फुल इम्यूनाइजेशन करो आप, तो आप कैसे उसको फुल इम्यूनाइजेशन करोगे, ठीक है। ये तो इंडिया के अकॉर्डिंग। अब डब्ल्यू एच ओ का भी देख लेते हैं। डब्ल्यू एच ओ कहता है कि भाई छह डोज के बारे में कहता है डब्ल्यू एच ओ, यहाँ तो सात हो गई, डब्ल्यू एच ओ छह डोज के बारे में कहता है दोस्तों। डब्ल्यू एच ओ ये कहता है कि भाई तीन तो प्राइमरी डोज, तीन तो क्या डोज लगनी चाहिए, प्राइमरी डोज लगनी चाहिए। प्राइमरी डोज मतलब जैसे छह, दस और चौदह वीक पे लगा रहे हैं तो ऐसे ये क्या हो, क्या कहलाएंगे, प्राइमरी डोज कहलाएंगे। इसके बाद में तीन जो डोज होंगी ना दोस्तों वो कैसी होंगी, बूस्टर डोज होंगी। तीन जो डोज होंगी वो कौन सी होंगी, बूस्टर डोज होंगी। तो प्लस थ्री बूस्टर डोज, तीन बूस्टर डोज, तो तीन प्राइमरी डोज हो और तीन बूस्टर डोज हो, तो इसे हम किस नाम से जानेंगे, इसे हम जानेंगे फुल इम्यूनाइजेशन। किसके अकॉर्डिंग, डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग। डब्ल्यू एच ओ कह रहा है कि जिसने छह वैक्सीन ले रखी है वो क्या कहलाएगा दोस्तों, फुल इम्यूनाइजेशन कहलाएगा। छह डोज ऑफ टीटी होनी चाहिए जिसमें तीन प्राइमरी होनी चाहिए और तीन बूस्टर होनी चाहिए। अब डब्ल्यू एच ओ में एक क्वेश्चन और बनता है, वो क्या कहता है डब्ल्यू एच ओ, डब्ल्यू एच ओ ये भी कहता है दोस्तों कि ये जो तीन बूस्टर डोज लग रही है ना, इनके बीच में कितने साल का गैप हो, चार साल का गैप हो, four year gap, four year का क्या हो, गैप हो। जैसे नहीं लग रही, देखो पांच से छह साल पे लगी, फिर कितने साल पे लगी दोस्तों, दस साल पे लगी, ठीक है। तो ऐसे गैप आ गया ना, देखो यहाँ पे देखो पांच से छह साल पे लगी एक, फिर एक दस साल पे लगी तो यहाँ गैप आ गया, फिर सोलह साल पे लगी, तो कम से कम कितने साल का गैप हो दोस्तों, चार साल का क्या होना चाहिए, गैप लगना चाहिए इन तीन बूस्टर के अंदर। तो आप अगर ये दूसरे वाला याद भी नहीं करो तो ठीक है, लेकिन ये वाला जरूर ध्यान रखना कि भाई कब कब ये डोज होनी चाहिए। तो ये सारी जो डोज है छः वीक, दस वीक, चौदह वीक, तो इनको तो उसने प्राइमरी डोज मान लिया, और बाकी की कितनी, कम से कम कितनी डोज होनी चाहिए दोस्तों, तीन डोज और होनी चाहिए, ठीक है, जो कि डीपीटी फर्स्ट बूस्टर है, डीपीटी सेकंड, और इनके बीच में कम से कम चार साल का क्या होना चाहिए दोस्तों, गैप होना चाहिए, ये डब्ल्यू एच ओ कहता है। तब वो क्या मानता है कि कंप्लीट इम्यूनाइजेशन है। तो ये हो गया आपका फुल इम्यूनाइजेशन। अब कोई भी पर्सन है दोस्तों, मान लो कि वो सारी वैक्सीन लगवा रहा है और बीस साल का है, अब आपके सामने आया, अब आप सिनेरियो समझो, इसको समझने की कोशिश करो भाई, सोलह साल तक उसने वैक्सीन लगवाई, अब कोई भी पर्सन है दोस्तों वो आपके पास आया, ठीक है, और आया वो कितने साल का है, मान लो बीस साल का है, आप उसको कौन सी कैटेगरी में रखोगे भाई, बीस साल का हो गया वो, तो उसको वैक्सीन पाँच साल से ज़्यादा तो नहीं हुई ना, पूरा इम्यूनाइजेशन ले रखा है और पाँच साल से ज़्यादा नहीं हुई उसको, तो फिर उसे हम किस नाम से जानेंगे, फुल इम्यूनाइजेशन के नाम से जानेंगे, और कौन सी कैटेगरी में रख देंगे उसको, ए कैटेगरी के अंदर रख देंगे, ठीक है। दूसरा दोस्तों, एक ऐसा पर्सन जिसका फुल इम्यूनाइजेशन हो गया है मान लो, ठीक है, और वो कितने साल का हो गया, वो हो गया मान लो कितना, जैसे सोलह है ना, तो बाईस तेईस साल का हो गया वो मान लो, बाईस या तेईस, तेईस चौबीस पच्चीस ऐसे मान लो, तो उसको क्या हो गया दोस्तों, तेईस साल का है वो, तो वो कहेगा मैंने पूरे लगवाए थे इंजेक्शन, सोलह साल तक मैंने पूरे लगवा लिए, लेकिन अब उसके बाद मैंने नहीं लगवाया। तो उसने कहा कि आपने बीच में एक बार लगवाया है, पाँच साल के बीच में नहीं, कभी नहीं लगवाया, तो वो कौन सी कैटेगरी में आ जाएगा, सेकंड कैटेगरी में आ जाएगा। थर्ड पर्सन जो है दोस्तों वो कितने साल का हो गया, वो हो गया मान लो कितने सोलह दस छब्बीस सत्ताईस साल का हो गया, अट्ठाईस साल का हो गया, वो आपके पास आया, उसने कहा मैंने पूरी वैक्सीनेशन करवा रखा है, पूरा मैंने क्या लगवा रखी है, वैक्सीन लगवा रखी है, मेरा फुल इम्यूनाइजेशन हुआ हुआ है, लेकिन उसके बाद में मैंने नहीं लगवाया कभी वैक्सीन। सोलह साल तक तो मैंने पूरे लगवाए थे, उसके बाद कोई वैक्सीन नहीं लगवाया। और अब मैं कितने साल का हो गया, मान लो सत्ताईस साल का हो गया, तो उसको दस साल से ज़्यादा हो गया उसको, तो वो किसके अंदर आ जाएगा दोस्तों, फुल इम्यूनाइजेशन थर्ड कैटेगरी के अंदर आ जाएगा। और चौथे जो ये आ, ये जो क्वेश्चन पूछा है उसको पता ही नहीं है, कुछ लगी है, क्या डोज लगी है, एक लगी है, दो लगी है, नहीं पता, अननोन पर्सन है, तो वो किसके अंदर आ जाएगा दोस्तों, आपका चौथी कैटेगरी के अंदर आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप चारों कैटेगरी समझ सकते हो, ठीक है। एडल्ट वाला मैं आपको आगे समझाऊंगा कि भाई किसी की कोई लगी नहीं और आपको फुल इम्यूनाइजेशन उसको करना है तो आप उसको कैसे फुल इम्यूनाइज करोगे, उसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर जो टीटी लगाने का जो पर्पज है ना, ये तो सब क्या है, फुल इम्यूनाइजेशन में तो हमने उसको प्रिवेंशन के लिए लगाया है, लेकिन यहाँ पर हम उसको मैनेजमेंट करने के लिए लगा रहे हैं दोस्तों। अब जो ये जो क्वेश्चन है, ट्रॉमा के केस में टीटी का इंजेक्शन लगाया जाता है, तो अब चार केस बन रहे हैं। अब इन चारों केस के अंदर पढ़ेंगे कि भाई इनका मैनेजमेंट टीटी के द्वारा है ना कैसे किया जाता है, कैसे हम टीटी के द्वारा इन पर्सन का मैनेजमेंट करेंगे अगर आपके पास वो आते हैं तो, ठीक है। किसको हम वैक्सीन देंगे, किसको हम इम्यूनोग्लोबुलिन देंगे, तो इन सब के बारे में हम क्या करेंगे दोस्तों, बात करेंगे। तो एक एक करके हम बात करते हैं। सबसे पहले कैटेगरी लेते हैं हम full immunization within five years का। तो पहली कैटेगरी अब आ गई ए, एक ए लिख देता हूँ ना ताकि समझ में आ जाए। ए कैटेगरी है full immunization within five year, पाँच साल के अंदर अंदर हुई है। अब ये होने के बावजूद भी अगर ये हुआ है दोस्तों, उस केस के अंदर भी हमें है ना उस पेशेंट को वुंड जो है ना उसको देखना है। मैंने कहा था कि कंटामिनेटेड वुंड बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर आपके पास पेशेंट आता है ना दोस्तों, तो आपको देखना है कि इसको जो वुंड है वो क्लीन है या फिर अनक्लीन है, क्लीन वुंड है या फिर अनक्लीन वुंड है, क्लीन वुंड है या अनक्लीन वुंड है। अब देखो थोड़ा सा आपको समझाने की कोशिश करता हूं, क्योंकि आप थ्योरेटिकल तो समझ जाओगे भाई क्लीन और अनक्लीन है, लेकिन आपके घर पे अगर पेशेंट है तो आप उसको ऐसे थोड़ी को बता क्लीन कि अनक्लीन है, तो उसको थोड़ा सा आपको समझना है। क्लीन वुंड का मतलब क्या है कि भाई आपको उसका वुंड के अंदर कोई भी जो इन्फेक्शन या इन्फ्लामेशन के साइन नहीं दिखाई दे रहे, पहली चीज। दूसरा दोस्तों कोई भी ड्रेनेज नहीं दिखाई दे रहा, ऐसे नहीं हो कि भाई ड्रेनेज हो रहा है, पस बन गया है, ठीक है, ब्लड कंटिन्यू रिस रहा है, बाहर निकल रहा है, पेनिट्रेट हो रखा है, पेनिट्रेट नहीं होनी चाहिए, अंदर कुछ चीज घुसी हुई है। दूसरी तो नेक्स्ट चीज, ठीक है, तीन चीजों की पेनिट्रेट नहीं होना चाहिए, इन्फेक्शन नहीं होना चाहिए, इन्फ्लामेशन नहीं होना चाहिए, ड्रेनेज नहीं होना चाहिए, पेनिट्रेट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इससे आपको पता लग जाएगा। इसके अलावा आप कैसे पता लगा सकते हो कि कोई भी वुंड क्लीन है या अनक्लीन है दोस्तों? आपको वुंड के अंदर है ना फॉरेन पार्टिकल्स नहीं दिखाई देने चाहिए। अगर फॉरेन पार्टिकल्स कुछ भी दिखाई दे रहा है, डस्ट दिखाई दे रही है, आपको ऐसा लग रहा है कि भाई डस्ट है, या आपको लग रहा है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म दिखाई तो नहीं देंगे लेकिन आपको लग रहा है भाई इन्फेक्शन है तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, तो वो भी फॉरेन पार्टिकल ही हो गए, ठीक है। कोई भी फॉरेन पार्टिकल उसके अंदर जमा हुआ है, ठीक है, अगर आपको लग रहा है कि भाई मिट्टी है, सोइल है, डस्ट है, कुछ भी है, आपको दिखाई दे रहा है भाई कुछ है इसके अंदर, तो वो क्या कहलाएगा दोस्तों, अनक्लीन वुंड कहलाएगा। तो क्लीन वुंड के अंदर कोई इन्फेक्शन नहीं होना चाहिए, आपको ऐसा नहीं दिखाई देना चाहिए कि भाई इस वुंड के अंदर कोई इन्फेक्शन हो रहा है, कोई इन्फ्लामेशन नहीं होना चाहिए कि भाई कोई इन्फ्लामेशन हो रखा हो, इन्फ्लामेशन नहीं होना चाहिए, ठीक है। कोई ड्रेनेज नहीं होना चाहिए कि भाई पस उस बाहर निकल रहा है, आप कह रहे हो क्लीन है, नहीं, कोई ड्रेनेज भी वो नहीं होना चाहिए, ठीक है। इन्फेक्शन नहीं होना चाहिए, इन्फ्लामेशन नहीं होना चाहिए, ड्रेनेज नहीं होना चाहिए और फॉरेन पार्टिकल नहीं होना चाहिए कोई भी, कोई भी फॉरेन पार्टिकल नहीं होना चाहिए। तो वो वुंड क्या कहलाएगा दोस्तों, क्लीन वुंड कहलाएगा। और पेनिट्रेटिंग नहीं होना चाहिए कि अंदर तक, टिश्यूज के अंदर तक चला गया कोई वुंड मान लो, ठीक है, कोई भी चीज ऐसी चुभ गई कि जो अंदर तक जा रही है, ज्यादा पेनिट्रेट कर दिया स्किन को छोड़ के, मतलब ऊपर ऊपर तो वुंड तो रहेगा, ऐसा तो है नहीं, लेकिन वो अंदर तक नहीं जाना चाहिए, पेनिट्रेट नहीं होना चाहिए वो कि भाई मसल्स तक पहुंच रहा है, टिश्यूज तक पहुंच रहा है, इतना नहीं होना चाहिए, तो पेनिट्रेट नहीं होना चाहिए। तो वो सारे वुंड क्या कहलाते हैं दोस्तों, क्लीन वुंड कहलाते हैं। तो बाकी के जस्ट इसके ऑपोजिट क्या हो जाएंगे दोस्तों, अनक्लीन वुंड हो जाएंगे। इसको अनक्लीन भी बोल सकते हैं हम या कंटामिनेटेड भी बोल सकते हैं, या इसको हम कंटामिनेटेड भी बोल सकते हैं, कंटामिनेटेड, ठीक है। तो ये अंतर आपको समझ में आ गया होगा कि भाई क्लीन और अनक्लीन के अंदर क्या डिफरेंस है। नेक्स्ट देखो, वापस से आ जाते हैं, क्या अब मैनेजमेंट क्या करोगे वो देखते हैं। अगर लेस देन फाइव ईयर है, कैटेगरी ए है, बार बार लिखने की जरूरत होनी नहीं चाहिए, याद होना चाहिए आपको, ठीक है। तो क्या करोगे आप, देखो अगर आपको ऐसे टाइम पीरियड में कोई भी डिफरेंस होता है कि स्केल बना लिया करो आप टाइम पीरियड का कैटेगरी के लिए। कैसे, कैटेगरी ए है, full immunisation within five year है, तो ये पर पांच लिख लो आप, दूसरे में दस लिख लो आप। तो लेस देन फाइव ईयर अगर इम्यूनाइजेशन हुआ है तो कैटेगरी ए में आ जाएगा, पाँच से दस साल के बीच में हुआ है तो कैटेगरी बी में आ जाएगा, और दस साल से भी ज़्यादा हो गए हैं दोस्तों तो किसके अंदर आ जाएगा आपका, कैटेगरी सी के अंदर आ जाएगा, ठीक है। ये देखो मोर देन टेन ईयर तो कैटेगरी सी में, और लास्ट जो है दोस्तों वो अननोन है, उसको पता ही नहीं है, तो वो डी में आ जाएगा, ठीक है। तो इसमें यहाँ पर हम टाइम पीरियड नहीं डाल सकते क्योंकि वो, वो तो किसी भी टाइम पीरियड में हो सकता है। तो चौथी जो कैटेगरी आएगी डी, वो क्या हो जाएगा दोस्तों, अननोन। तो ये चार कैटेगरी होगी, याद हो गया होगा अब आपको। Within five year full immunization, full immunization within five to ten years और मोर देन टेन ईयर्स, ठीक है, तो सी हो गई। और इसके बाद में चौथी क्या होगी दोस्तों, अननोन। तो इस प्रकार से आप याद कर लेंगे। मैंने फीवर में भी आपको ऐसे याद करवाए थे, जो फीवर फीवर के जो टाइप पढ़े थे हमने, वो भी हमने ऐसे ही देखे थे। अब देखो, अब मैनेजमेंट की बात आती है कि भाई उस पेशेंट को हम क्या करेंगे, ठीक है। तो कैटेगरी ए वाले जो पेशेंट हैं जिन्होंने फुल इम्यूनाइजेशन करवाया हुआ है विद इन फाइव ईयर्स, उन पेशेंट के अंदर हम क्या करेंगे दोस्तों, उन पेशेंट के अंदर हम एक काम करेंगे कि हम उसका पहले वुंड देखेंगे कि भाई क्लीन वुंड है या अनक्लीन वुंड है, ठीक है, क्लीन या अनक्लीन वुंड है। आप समझ जाना, सी मतलब क्लीन है, यहाँ पर कंटामिनेटेड मत सोच लेना, क्लीन बोल रहा हूँ मैं, और यूएन का मतलब अनक्लीन वुंड है। तो क्लीन वुंड है तो भी हम ऐसे पेशेंट के अंदर कुछ नहीं करेंगे, ओनली वुंड केयर देंगे, ओनली वुंड केयर। और अनक्लीन वुंड है तो भी ऐसे पेशेंट के अंदर सो ओनली वुंड केयर ही देंगे, only wound care, only wound care. तो कुछ कर ही नहीं रहे, कोई टीटी का इंजेक्शन लगाने की ऐसे पेशेंट को जरूरत नहीं है जिसका इम्यूनाइजेशन फुली इम्यूनाइजेशन हो चुका है विद इन फाइव ईयर, कोई इंजेक्शन नहीं लगाएंगे, सिर्फ हम क्या करेंगे उसको वुंड केयर देंगे। सॉरी डिस्टर्ब हो गया हो गया फोन आ गया किसी का पता नहीं। इसके बाद हम नेक्स्ट देखते हैं, इसको मैं बंद कर देता हूँ, एक मिनट रुकना आप।
नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, अब हम आते हैं सेकंड कैटेगरी के ऊपर कि भाई दूसरी जो कैटेगरी होगी उसमें क्या होगा। दूसरी कैटेगरी में पांच से और दस साल और वुंड वही रहेंगे, क्लीन और अनक्लीन इस प्रकार से रहेंगे। तो सेकंड कैटेगरी ले लेते हैं अब हम, कैटेगरी बी। बी कैटेगरी का मतलब पांच से और दस साल के बीच में है, मोर देन फाइव ईयर और लेस देन टेन ईयर, ठीक है। अब इसमें भी वही क्लीन और अनक्लीन, क्लीन वुंड और अनक्लीन वुंड। अगर दोस्तों क्लीन वुंड है, वुंड केयर तो देनी है, वो तो कोई बात ही नहीं है, तो वो लिखने की जरूरत है भी नहीं आपको, अगर चाहो तो आप बार बार, लेकिन वुंड केयर यहाँ भी देंगे और यहाँ भी देंगे वुंड केयर। अब सुनो, अगर क्लीन वुंड है तो ऐसे पेशेंट को हम क्या करेंगे, सिंगल डोज लगाएंगे टीटी की, टीटी सिंगल डोज, टीटी की सिंगल डोज। और अगर अनक्लीन वुंड है दोस्तों तो उस केस के अंदर भी हम क्या करेंगे, एक ही डोज देंगे सिर्फ टीटी की सिंगल डोज, और कुछ भी करने की जरूरत हमें नहीं है, टीटी की सिंगल डोज। दोनों में सेम ही हो गया। पहले वाले के अंदर कुछ नहीं कर रहे, पहले कैटेगरी में याद रखो, ए कैटेगरी में हम कुछ नहीं कर रहे, सिर्फ वुंड केयर दे रहे हैं। टिटनस के इंजेक्शन से अगर हम बात करें तो कुछ नहीं कर रहे ए में, ठीक है। बी के अंदर क्या कर रहे हैं, टीटी लगा रहे हैं, कितनी डोज लगा रहे हैं, एक लगा रहे हैं, सिंगल डोज टीटी की दे रहे हैं, ठीक है। इस प्रकार से आपको याद रह जाएगा ना, पहले में कुछ कर नहीं रहे, दोनों में सेम कर रहे हैं, तो उससे भी कोई इतना फर्क नहीं पड़ रहा। वुंड केयर है, टीटी की सिंगल डोज, यहाँ भी वुंड केयर है और टीटी की सिंगल डोज है। तो ये हो गई आपकी कैटेगरी बी। इसके बाद हम देखते हैं कैटेगरी सी देखते हैं अब हम, है ना। कैटेगरी सी कौन सी कैटेगरी आती है जिसके अंदर जो कितने साल से ज्यादा हो जाएगा दोस्तों, दस साल से ज्यादा हो जाएगा, टेन ईयर्स अगो हो जाएगा, तो वो कौन सी कैटेगरी हो जाएगी, थर्ड हो जाएगी। तो सी आपकी आती है दोस्तों more than ten years ago. अब यहां पर भी दो कैटेगरीज आती हैं, सॉरी मतलब वही क्लीन और अनक्लीन वुंड, क्लीन और अनक्लीन या कंटामिनेटेड वुंड। यहां पर क्या करेंगे, क्लीन में हम वुंड केयर प्लस टीटी की सिंगल डोज देंगे, टीटी की सिंगल डोज देंगे, टीटी सिंगल डोज। और अगर अनक्लीन वुंड है ना तो यहां पर थोड़ा सा आ रहा है, एक तो हम देंगे दोस्तों वुंड केयर, साथ में हम लगाएंगे टीटी की सिंगल डोज, टीटी की सिंगल डोज लगाएंगे यहाँ पे, ठीक है। और तीसरी चीज हम यहाँ पर क्या करेंगे दोस्तों, यहां पर हमें लगाना पड़ेगा human tetanus immunoglobulin, human tetanus tetanus immunoglobulin, ठीक है, ह्यूमन टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन, इसको ना टी आई जी बोलते हैं हम, ठीक है, टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन, ह्यूमन वर्ड जोड़ते नहीं है ज्यादातर हम, टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन बोलते हैं। ह्यूमन क्यों लगाया गया है वो भी मैं आपको समझाऊंगा आगे। तो कैटेगरी सी के अंदर एक चीज देखो आप, कंटामिनेटेड वुंड हुआ है ना तभी क्या लगाया दोस्तों, ये लगाया, नहीं तो नहीं लग रहा।
तो ये चीज ध्यान रखना कि ह्यूमन टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन किस केस के अंदर लगेगा, पहला केस क्या होना चाहिए। अब आपको इसको, इसको है ना माइंड से या, याद किया करो भाई, बाकी की चीजें याद ही मत करो ना। ह्यूमन टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन हमने कैटेगरी ए में भी नहीं लगा, बी में भी नहीं लगाया, तो सी में लगाएंगे पहली बात। तो सी के अंदर क्या याद रखो भाई, दस साल से ज्यादा का केस होना चाहिए, और केस कैसा होना चाहिए दोस्तों, कंटामिनेटेड होना चाहिए या अनक्लीन वुंड होना चाहिए। कभी भी क्लीन वुंड के अंदर कभी भी ध्यान रखना, क्लीन वुंड के अंदर कभी भी हम क्या नहीं लगाते, टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन नहीं लगाते। तो क्वेश्चन अगर क्लीन दिख जाए तो टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन को क्या कर देना, बाहर कर देना, तो आपको वैसे दिक्कत नहीं आएगी। तो ह्यूमन टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन लगा देंगे अगर ये है तो। अब चौथी कैटेगरी आती है दोस्तों, फोर्थ कैटेगरी, जिसमें बंदे का कोई लेना देना ही नहीं है, दूर दूर तक कह रहा है मैं, मैं तो जानता ही नहीं हूँ, ठीक है। अब आ जाओ नेक्स्ट कैटेगरी, अब आते हैं हम कैटेगरी फोर्थ पे, डी पे। कैटेगरी डी, देखो पहली चीज आपने क्या देखी, पहली चीज, देखो आपको मैं कंसेप्ट याद करवाता हूं, आप कैसे याद करोगे आप। तीनों ही केस के अंदर है ना पर्सन फुली इम्यूनाइज्ड है, तो इसका मतलब कि फुल इम्यूनाइजेशन के केस में हमें टीटी के ज्यादा इंजेक्शन लगाने की जरूरत नहीं है, टीटी के ज्यादा इंजेक्शन लगाने की जरूरत नहीं है, जो टीटी की सिंगल जो डोज है वो लगाएंगे हम। सीधी बात है, सीधी बात है ना। तीनों कैटेगरी के अंदर टीटी की मतलब जहां पर जरूरत है, मतलब जैसे एम नहीं लगाई वो छोड़ो, लेकिन अगर टीटी की जरूरत है तो भी हम कितनी डोज दे रहे हैं, सिंगल ही डोज दे रहे हैं। लेकिन जिस पर्सन को पता ही नहीं है कि उसको आप सिंगल डोज दोगे, तो कैटेगरी डी के अंदर दो आ गए, एक क्लीन आ गया और एक अनक्लीन आ गया। अब ऐसा पर्सन वुंड केयर तो चलो वो तो सब में लिखना है तो इसमें भी लिख लो वुंड केयर, इधर भी लिख लो वुंड केयर, वो तो है ही। अब नेक्स्ट क्या है दोस्तों, भाई ऐसे पर्सन को जिसको पता ही नहीं है टीटी की, तो उसको टीटी का क्या देंगे हम, कंप्लीट कोर्स देंगे। टीटी का कंप्लीट कोर्स, टीटी का कंप्लीट कोर्स देंगे। अब ये टीटी का कंप्लीट कोर्स है ना, थोड़ा सा आपको मैं समझाऊंगा कि भाई कैसे अलग है। अब आपको एक बात बताओ, आप तो मुझे ये कहोगे कि सर टीटी का कंप्लीट कोर्स का मतलब ये है कि छह वीक पे लगाऊंगा और दस वीक पे लगाऊंगा। अब भाई बंदा है वो चालीस साल का है, पचास साल का है, उसको आप छह वीक पे बच्चा कर दोगे, उसको वापस से छोटा बच्चा बना दोगे क्या? तो ऐसा तो नहीं बना सकते ना। तो अब उसके लिए तो अलग से कुछ हमें करना पड़ेगा। तो यहाँ पर टीटी का कंप्लीट कोर्स देने का मतलब ये तो है नहीं कि आप उसको पेंटावेलेंट वैक्सीन लगाने के लिए बैठोगे। यहाँ पर टीटी का कंप्लीट कोर्स देने का मतलब सिर्फ टीटी लगाओगे आप, उस पेशेंट को टीटी की प्रॉब्लम है तो टीटी ही लगाओगे। ऐसे तो है नहीं कि पेंटावेलेंट वैक्सीन उसको कहोगे अब भाई छह वीक पे जाना पड़ेगा तो मैं वापस और पूरा कंप्लीट कोर्स करेंगे, तो वो तो करेंगे नहीं। तो टीटी का कंप्लीट कोर्स क्या होता है वो मैं समझाऊंगा। यहाँ पर वुंड केयर देंगे, साथ में टीटी का कंप्लीट कोर्स तो यहाँ भी देना ही पड़ेगा। जब अननोन है, नहीं पता, तो कंप्लीट कोर्स देंगे हम, टीटी का कंप्लीट कोर्स, टीटी का कंप्लीट कोर्स देंगे। और साथ में हम क्या लगाएंगे, वही अनक्लीन वुंड है तो यहाँ तो वो तो पक्का लगेगा, तो टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन लगाएंगे, ठीक है, ह्यूमन टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन, ठीक है, एच फॉर ह्यूमन लिख दिया मैंने, ह्यूमन टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन हम लगा देंगे। तो इस प्रकार से हम क्या करते हैं दोस्तों, मैनेजमेंट करते हैं। अब टिटनस इम्यूनो जो ग्लोबुलिन है वो दो ही केस के अंदर लगाई जा रही है, आपने देखा। पहली बात ध्यान रखना भाई, आपको कंसेप्ट कैसे क्लियर करोगे भाई, टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन सर मैं जब भी लगाऊंगा जब वुंड कैसा होना चाहिए दोस्तों, एक तो क्या होना चाहिए, अनक्लीन होना चाहिए, ठीक है, अनक्लीन वुंड होना चाहिए। और एक दस साल से क्या होना चाहिए दोस्तों, ज़्यादा होना चाहिए। एक क्या होना चाहिए, दस साल से ज़्यादा का केस होना चाहिए। दस साल से कम के केस में हमने टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन नहीं दिया, हमने देख लो आप कहीं भी, कहीं भी नहीं दिया। अब लेकिन अब आपको क्वेश्चन यहाँ पर यह बनता है कि सर आप मुझे ये बात बताओ कि कोई एडल्ट आया, पचास साल का आया, तो उसको आप कैसे लगाओगे, तो उसके लिए क्या क्या प्रोविजन है दोस्तों, वो देखते हैं हम, है ना। आपको पता होना चाहिए ना भाई, कोई एडल्ट आया मान लो चालीस साल का, उसको पता ही नहीं मैंने इम्यूनाइजेशन लगवाया, तो उसको आप किस प्रकार से टीटी का इंजेक्शन लगाओगे, तो वो देखना पड़ेगा आपको। तो उसके लिए क्या बताते हैं दोस्तों, उसके लिए ये बताते हैं कि भाई पहली डोज लगा दो आते ही, जिस दिन वो आया उसको क्या दे दो, फर्स्ट डोज दे दो, फर्स्ट डोज, ठीक है। तो ये अननोन केस के लिए है, ऐसे मान लो अननोन केस के लिए है, ये अननोन केस के लिए। उसको हम कैसे फुल इम्यूनाइज करेंगे, टीटी से, सिर्फ टीटी। वहां पर हमने फुल इम्यूनाइजेशन करें, इम्यूनाइजेशन शेड्यूल के अकॉर्डिंग चल रहे थे, उस हिसाब से हम देते जा रहे थे, बाकी के इंजेक्शन साथ में लग रहे हैं तो वो भी लगा रहे थे। यहां पर सिर्फ टीटी का, का हमें फुल इम्यूनाइजेशन करना है। फर्स्ट डोज लगा देंगे उस दोस्तों उसको हमने। फर्स्ट डोज लगाने के बाद में फिर उसको दोबारा से बुलाएंगे हम चार वीक के बाद, उसको कहेंगे दोबारा से आ भाई चार वीक के बाद। चार वीक के बाद वो आएगा तो उसको फिर हम क्या, कौन सी डोज दे देंगे, सेकंड डोज दे देंगे। क्या हो गया उसका कंप्लीट? नहीं। डब्ल्यू एच ओ कहता है कि तीसरी डोज भी लगानी पड़ेगी उसको, हमें तीसरी डोज भी देनी पड़ेगी। थर्ड डोज कब देंगे? कम से कम छह से और बारह महीने का गैप, ठीक है। अगर दोनों ऑप्शन में है तो सिक्स मंथ ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है, ये दोनों आए तो सिक्स वीक ध्यान रखना। छह से बारह मंथ का क्या होना चाहिए दोस्तों, मंथ है ये, वीक नहीं है, दूसरी चीज ये भी ध्यान रखना। छह से बारह मंथ का क्या होना चाहिए दोस्तों, गैप होना चाहिए। तब हम उसको क्या देंगे दोस्तों, थर्ड डोज देंगे। तब हम उसको क्या देंगे, थर्ड डोज। तब हम उसको क्या दे देंगे दोस्तों, थर्ड डोज। इसके बाद में उसको कहेंगे कि भाई ये तो देखो आपका कंप्लीट हो गया, लेकिन फिर भी आपको क्या करना है, हमेशा बूस्टर डोज लगवाना है हर दस साल में। तो अगली अगर डोज लगवानी है उसको अगर, तो हर दस साल के अंदर every ten year, every ten year के अंदर दोस्तों वो क्या लगाएंगे हम, बूस्टर डोज लगाएंगे। तो उस प्रकार से इस पर्सन का क्या हो जाएगा दोस्तों, फुल टीटी का इम्यूनाइजेशन हो जाएगा। फुल टीटी का इम्यूनाइजेशन कैसे होगा ऐसे पर्सन का जिसने कभी टीटी नहीं लगवाया, ठीक है। मैं दोबारा से बता रहा हूं, उसको आप कंफ्यूज मत हो जाना। जब हम आते हैं स्टार्टिंग में तो हम ये सोचते हैं ना कि भाई उसने बचपन में इंजेक्शन लगवाए होंगे, तो उस हिसाब से हम पूछते हैं। लेकिन एक ऐसा पर्सन जिसने कभी टीटी का इंजेक्शन को पता नहीं है, कभी नहीं लगवाया, उसको किस प्रकार से लगाएंगे, पहली डोज लगाएंगे, फिर उसको चार वीक के बाद बुलाएंगे, फिर सेकंड डोज लगाएंगे, फिर थर्ड डोज लगाएंगे छः से बारह महीने के गैप के बाद में, और फिर उसको कहेंगे भाई अब आपका हो तो गया कंप्लीट, लेकिन बूस्टर डोज लगवाते रहना आप हर दस साल के अंदर, एवरी टेन ईयर के अंदर। ऐसा तो है नहीं कि अभी के थर्ड डोज के बाद जस्ट लगा दोगे, तो थर्ड डोज लगाने के बाद उसको कहना अब हर दस साल बाद में आप लगाते रहना। तो तीन डोज से हम उसको कंप्लीट कर दिया हमने इम्यूनाइजेशन, और बूस्टर डोज की जरूरत पड़ेगी हर दस साल में। तो इस प्रकार से हम किसी पर्सन को क्या करते हैं दोस्तों, इस प्रकार से हम किसी पर्सन को क्या करते हैं, इम्यूनाइजेशन करते हैं उसका, जो कि एडल्ट है, ठीक है। अब आपको समझ में आ गया होगा ना। तो टीटी का कंप्लीट कोर्स देने का मतलब यहाँ पर यही है कि छह वीक पे लगाओ, ठीक है, देख नहीं रहा एक मिनट को, छह वीक पे लगाओ, फिर उसको दस वीक पे लगाओ, सॉरी छह वीक क्या लिख रहा हूँ, सॉरी, <laughs> पहली डोज लगाओ, उसके बाद में दूसरी डोज के बीच में, फर्स्ट दूसरी डोज के बीच में कितने वीक का, चार वीक का अंतर रखो, फिर उसके बाद में तीसरी डोज लगाओगे सिक्स टू ट्वेल्व मंथ के बाद, सिक्स टू ट्वेल्व मंथ के बाद में, और फिर हर दस साल में, फिर हर दस साल में, ठीक है। साफ लिख देता हूँ यार, रुको एक मिनट, एक बार दोबारा से रिवाइज करवा देता हूँ।
पहली डोज लगाओगे, पहली डोज लगाओगे, फिर उसके बाद में चार वीक के बाद में उसकी दूसरी डोज लगाओगे, उसके बाद में उसको दो डोज लग गई, उसके बाद छः से और बारह महीने के बाद में हम उसको क्या कहेंगे भाई अब आप थर्ड डोज लगवा लो, तो थर्ड डोज, और फिर एवरी टेन ईयर, मतलब दस साल के बाद ही देंगे ना चौथी डोज, तो अगर देखा जाए तो एवरी टेन ईयर में लग रहा है तो, तो हर दस साल के अंदर हम उसको बूस्टर डोज देते रहेंगे। तो ये क्या कहलाएगा दोस्तों, उस पर्सन को हमने टीटी से क्या कर दिया, कंप्लीट कोर्स दे दिया हमने टीटी का। साथ में हम क्या लगाएंगे, टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन लगाएंगे। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट एक तो आपको क्या पता लगा कि भाई टिटनस जो इम्यूनोग्लोबुलिन जो दी जा रही है ना वो किस केस में दी जा रही है, तो दो दो चीजें तो हैं उसमें टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन में। एक तो क्या है दोस्तों टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन के अंदर कि भाई कम से कम दस साल से ज्यादा होना चाहिए तभी हम लगा रहे हैं। देख लो कैटेगरीज अगर हम यहाँ पर देखें तो कैटेगरी सी के अंदर दस साल से ज्यादा है और कैटेगरी डी जो है ना दोस्तों अननोन है। तो एक तो दस साल से ज्यादा हो या फिर क्या होना चाहिए दोस्तों, अननोन होना चाहिए, तो उस केस के अंदर हम ये टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन लगा रहे हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या लगी हमने, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज हमें ये लगी कि भाई जब भी हम टिटनस का इम्यूनोग्लोबुलिन लगाते हैं तो वो वुंड जो है ना वो कैसा होना चाहिए, कंटामिनेटेड वुंड होना चाहिए। अगर कंटामिनेटेड वुंड है तो ही हम उसको लगाते हैं, तो इसके अलावा हम नहीं लगाते हैं। कंटामिनेटेड वुंड नहीं है तो हम नहीं लगाते हैं। अब ये ह्यूमन टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन जो है ना वो कितना लगाया जाता है, अगर मान लो मुझे लगता नहीं ऐसा क्वेश्चन कभी पूछेगा, लेकिन फिर भी आप याद रखना कि जो ह्यूमन टिटनस जो इम्यूनोग्लोबुलिन है, ह्यूमन टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन, पहली बात तो ये आईएम लगाया जाता है और 200 इंटरनेशनल यूनिट लगाते हैं, ढाई सौ इंटरनेशनल यूनिट, ढाई सौ इंटरनेशनल यूनिट दिया जाता है, ठीक है, ढाई सौ इंटरनेशनल यूनिट देते हैं हम। इम्यूनोग्लोबुलिन जो है, ठीक है, वो किस किस डिजीज के अंदर लगाई जाती है, तो ध्यान रखना हम किस किस चीज के अंदर, एक तो आप, आप अगर किसी कुत्ते, कुत्ते ने काटा हो तब आपने देखा उसमें भी हम कंटामिनेटेड वुंड होता है तो रेबीज के अंदर लगाते हैं इम्यूनोग्लोबुलिन, ठीक है, ध्यान रख लेना। एक अभी टिटनस पढ़ा ही है तो टिटनस में लगाते हैं, और एक याद रख लेना आप डिप्थीरिया। ये तीन ऐसी कंडीशन है दोस्तों जिनके अंदर हम क्या लगाते हैं, इम्यूनोग्लोबुलिन लगाते हैं, इम्यूनोग्लोबुलिन। अब ब-, बनता है आपका लास्ट क्वेश्चन। देखो मैंने तीन कैटेगरी बताई है, अब इस क्वेश्चन पे आते हैं, फिर मैं चौथी जो चीज़ है वो आपको समझाऊंगा। मैं तीन चीज़ों को कंसेप्ट क्लियर किया है, तीन कैटेगरी नहीं, कैटेगरी तो चार है। इस क्वेश्चन में हमने बात कर ली कि भाई अननोन को किस प्रकार से लगाएंगे, हमने बात कर ली इस बारे में, कंटामिनेटेड को किस प्रकार से लगाएंगे, पैसिव इम्यूनिटी है वो तो मैं आपको पिछले क्वेश्चन में समझा सकूँ भाई, जो इम्यूनोग्लोबुलिन है that are antibodies, antibodies हैं दोस्तों, तो वो कैसी इम्यूनिटी प्रोवाइड करेंगी, पैसिव इम्यूनिटी प्रोवाइड करेंगी, तो ये सिंपल सी बात हो गई। अब एक चीज बच रही है इसमें, वो क्या बच रही है, मिनिमल एलर्जिक रिएक्शन। एक्चुअली में दोस्तों ऑप्शन जो सेकंड है ना उसमें एक वर्ड लिखा हुआ है, देखो equine tetanus antitoxin. Human tetanus immunoglobulin को हम एक नाम से और जानते हैं, ह्यूमन टिटनस एंटीटॉक्सिन, ध्यान रखना, ठीक है। टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन को ही हम टिटनस एंटीटॉक्सिन भी कहते हैं, तो ये मत कंफ्यूजन है सर ये चौथी चीज क्या आ गई, तो ये सेम है, टिटनस एंटीटॉक्सिन भी कहते हैं इसे हम, है ना।
टिटनस एंटीटॉक्सिन भी कहते हैं इसे हम, एंटीटॉक्सिन या टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन, सेम ही बात है, कंफ्यूज मत होना कि इसलिए तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं ना, कई कई बार बुक में ये लिखा रहता है, कई बार इम्यूनोग्लोबुलिन लिखा रहता है, तो उनको फिर दिमाग खराब हो जाता है कि यार क्या हो रहा है। अब देखो टिटनस एंटीटॉक्सिन, टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन में एक, एक जो वर्ड जो आया है ना यहाँ पर, एक तो ह्यूमन लिखा हुआ है थर्ड जो ऑप्शन है उसमें तो, और सेकंड जो ऑप्शन है दोस्तों उसमें इक्विन लिखा हुआ है, E Q U I N E. तो एक्चुअली में जो इक्विन जो है ना दोस्तों वो हॉर्स के द्वारा बनाया जाता है, हॉर्स से, ठीक है, किससे बनाया जाता है, हॉर्स के द्वारा, हॉर्स से प्राप्त किया जाता है। हम जो एंटीबॉडीज प्राप्त करते हैं वो कहाँ से प्राप्त करते हैं, हॉर्स से प्राप्त करते हैं। जबकि ह्यूमन जो है ना दोस्तों वो ह्यूमन से, ह्यूमन बीइंग से प्राप्त किया जाता है, तो बोलने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट क्या चीज है, नेक्स्ट जो चीज आपको याद रखनी है दोस्तों वो क्या याद रखनी है, भाई देखो ह्यूमन है ना, तो ह्यूमन के अंदर एलर्जी क्या करेगा, कम करेगा। तो यहां पर एलर्जी के जो चांसेस जो होंगे ना दोस्तों वो क्या होंगे, कम होंगे। एलर्जी के चांसेस क्या होंगे, कम होंगे। जबकि हॉर्स से अगर प्राप्त किया दोस्तों तो एलर्जी के चांसेस क्या हो जाएंगे, ज्यादा हो जाएंगे। मैंने कहा था इस क्वेश्चन का ऑप्शन का आंसर सेकंड भी हो सकता था, लेकिन क्यों नहीं है सेकंड, उस बारे में बात करते हैं। देखो आ जाओ, अब ये क्वेश्चन है ना, इस पे आते हैं और चारों कैटेगरी हमारी पूरी होनी चाहिए। पहली जो कैटेगरी दोस्तों वो अननोन है, ऐसे मान लो यहां से शुरू करते हैं एक बार। पहली बात तो क्या है, अननोन है, तो अननोन है तो अननोन को कैटेगरी डी में डालेंगे, कैटेगरी डी में डालेंगे तो उसको हम वुंड केयर देंगे, कंप्लीट टीटी का इम्यूनाइजेशन देंगे, ठीक है, मतलब कि टीटी की वैक्सीन लगाएंगे और साथ में ह्यूमन टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन लगाएंगे। तो आप कहोगे सर इस पर्सन को है ना, इस पर्सन को हम क्या क्या देंगे, वुंड केयर तो चलो ऑप्शन में दे नहीं रखा, तो एक तो टीटी लगाएंगे और एक क्या देंगे, टिटनस के इम्यूनोग्लोबुलिन देंगे, तो दो चीज दे दी। तो आपको सर इसके आंसर दो होने चाहिए, एक तो टीटी भी होना चाहिए, एक टिटनस का इम्यूनोग्लोबुलिन भी होना चाहिए। आपके अकॉर्डिंग यही आंसर होना चाहिए ना। बट मैं ये कह रहा हूं कि इसका आंसर टीटी नहीं आएगा, जबकि ऑप्शन में टिटनस टॉक्सोइड दे रखा है, क्यों नहीं आएगा भाई? पहली लाइन पढ़ो, पैसिव इम्यूनिटी, इम्यूनिटी पैसिव देना चाहिए, जबकि जो वैक्सीन जो होती है ना उसमें हम एंटीजन इंट्रोड्यूस करते हैं। जब एंटीजन इंट्रोड्यूस करेंगे तो वो कैसी इम्यूनिटी बनाएगा, एक्टिव इम्यूनिटी बनाएगा। जबकि उसने कहा है कि भाई एक ऐसी मेडिकेशन देनी है आपको जो कि कैसी इम्यूनिटी दे दोस्तों, पैसिव इम्यूनिटी दे। इसलिए जो टॉक्सोइड जो है ना वो ऑप्शन में से क्या हो जाएगा दोस्तों, खत्म हो जाएगा। यहां पर वैक्सीन है ये भी खत्म हो जाएगी। वैसे भी तीनों डिजीज की देने की जरूरत नहीं है, जो डिजीज है उसी की देंगे। लेकिन फिर भी अगर आप मान लो आप कहोगे सर ये क्यों नहीं आ रहा इसमें टिटनस है, तो नेक्स्ट बात क्या होगी, ये भी वैक्सीन ही है, तो वैक्सीन तो हम दे ही नहीं सकते। क्यों? क्योंकि पैसिव इम्यूनिटी के लिए पूछ रहा है, ये क्वेश्चन में पूछ रहा है, देंगे तो जरूर, ऐसे नहीं कि टीटी का नहीं देंगे, टीटी का कंप्लीट कोर्स हमें उसे करना है, लेकिन इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग वो पूछ रहा है पैसिव इम्यूनिटी के लिए क्या दोगे आप, तो इसलिए ये ऑप्शन में क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अब यहां पर है ना, अगर ये एक लाइन नहीं लिखता क्या कि minimal danger of an allergic reaction, तो दोनों आंसर सही थे, ये दोनों ऑप्शन सही थे दोस्तों। इक्वीन टिटनस एंटीटॉक्सिन भी ठीक था और ह्यूमन टिटनस एंटीटॉक्सिन भी ठीक था, लेकिन इसने क्या लिखा, मिनिमल एलर्जिक रिएक्शन। हम चाहते हैं कि उस पर्सन को एलर्जिक रिएक्शन कम से कम हो, और जब उस पर्सन को भाई मिनिमल एलर्जिक रिएक्शन आप चाहते हो, सोचो उस पर्सन के अंदर आप चाहते हो कि कम से कम एलर्जी रिएक्शन है तो ह्यूमन वाला ही देंगे हम, उसको एक्विन नहीं देंगे, तो इसलिए एक्विन भी क्या हो जाएगा, हट जाएगा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट जो आंसर हो जाएगा वो दोस्तों क्या हो जाएगा, ह्यूमन टिटनस एंटीटॉक्सिन। उस पर्सन को हम क्या देंगे, ह्यूमन टिटनस एंटीटॉक्सिन या टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन देंगे, ठीक है। तो लिखो, लिखो कंटामिनेटेड वुंड वाले, कंटामिनेटेड वुंड वाले वाले किसी पेशेंट को, किस वुंड वाले अननोन टीटी इम्यूनाइजेशन के, अननोन टीटी इम्यूनाइजेशन के, के पेशेंट को, पेशेंट को मिनिमल एनर्जी, सॉरी एनर्जी बोल रहा हूँ, minimal allergy, minimal allergy and passive immunity, and passive immunity के लिए टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन देंगे, इम्यूनोग्लोबुलिन या एंटीटॉक्सिन जो लिखा हुआ है वो भी लिख सकते हो, ठीक है। टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन के ब्रैकेट में लिख लो टिटनस एंटीटॉक्सिन के लिए ह्यूमन भी लिख लो, ह्यूमन भी लिखो भाई के लिए ह्यूमन, क्योंकि मिनिमल एलर्जी लिखा हुआ है ना, ह्यूमन टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन या ब्रैकेट में लिख लो ह्यूमन टिटनस एंटीटॉक्सिन, एंटीटॉक्सिन देंगे। ब्रैकेट में लिख लेना category D, category D, category D के अंदर आएगा, ठीक है। समझ में आ गया होगा शायद, मैंने पूरी कोशिश की आप लोगों को समझाने की किस प्रकार से हम फुल इम्यूनाइजेशन मानेंगे और अगर इम्यूनाइजेशन नहीं हुआ है तो उसको कैसे फुल इम्यूनाइज्ड करेंगे, फुल इम्यूनाइज्ड किस प्रकार से किया जाता है, ठीक है। डब्ल्यू एच ओ जो कंप्लीट इम्यूनाइजेशन मानता है कि बच्चों को छः दस चौदह वीक पे तो लगेंगी, उसके अलावा तीन डोज और लगनी चाहिए, तो वो भी मैंने आपको समझा दिया और इंडिया के अकॉर्डिंग भी, तो इंडिया वाला तो याद रख लेना चाहिए, डब्ल्यू एच ओ वाला याद रखो या नहीं रखो, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ना, जिस जिस बच्चे को ये क्वेश्चन समझ में आ गया उसको ये नेक्स्ट क्वेश्चन भी समझ में आ जाएगा, कुछ भी नहीं है इसमें। अरे यार क्या हो रहा है ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक client who is suspected of having tetanus, एक क्लाइंट है दोस्तों और वो सस्पेक्टेड है कि भाई उसको क्या हो सकता है, टिटनस हो सकता है, और Ask a nurse about immunization against tetanus, वो कह रहा है कि भाई मेरे कहीं टिटनस न हो जाए और मैं इम्यूनाइजेशन के बारे में पूछना चाहता है। Before responding what should the nurse consider about the benefits of tetanus antitoxin. बस सिंपल सा वही क्वेश्चन है, ठीक है। जैसे इम्यूनोग्लोबुलिन वाला जो गामा ग्लोबुलिन का क्वेश्चन आया था ना, यहाँ पर पूछ रहा है टिटनस एंटीटॉक्सिन क्या काम करता है, बस ये पूछ रहा है ये कि what should nurse consider, what should the nurse consider about the benefits of tetanus antitoxin. भाई टिटनस एंटीटॉक्सिन जो है ना दोस्तों उसका क्या बेनिफिट है, बस ये पूछ रहा है। चार ऑप्शन है, आपको खुद को बताना है, इससे ज्यादा सिंपल तो कोई क्वेश्चन होगा नहीं। ए पहला ऑप्शन है it stimulate plasma cell directly, कि ये प्लाज्मा सेल को डायरेक्टली क्या करता है, स्टिमुलेट करता है। भाई मैंने आपको पिछली क्लास में समझाया था कि जो प्लाज्मा जो सेल होती है दोस्तों वो क्या बनाती है, इम्यूनोग्लोबुलिन बनाती हैं, साथ में मेमोरी सेल होती है, तो किस प्रकार से एंटीबॉडीज बनाती हैं। तो एंटीटॉक्सिन जो होता है वो क्या करता है, प्लाज्मा सेल को डायरेक्टली स्टिमुलेट करता है। सेकंड दे रखा है high titre of antibodies is generate, कि भाई जो एंटीबॉडीज जो बॉडी के अंदर हैं उसको हम और ज़्यादा बढ़ा रहे हैं, ठीक है। मान लो कि पहले 20 एंटीबॉडी हैं, हमने 20 बाहर से दे दी, 40 हो गई, तो उनका टाइटर क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। तो टाइटर को क्या कर रहे हैं, इंक्रीज कर रहे हैं। थर्ड क्या दे रखा है, it provides immediate active immunity, कि इम्यूनोग्लोबुलिन क्या काम करेगा भाई, या एंटीटॉक्सिन क्या काम करेगा, एक्टिव इम्यूनिटी प्रोवाइड करेगा इमीडिएटली, और एक long lasting passive immunity is produced, ये जो इम्यूनिटी देता है वो लॉन्ग लास्टिंग देता है। ये इंपॉर्टेंट लाइन है, इससे एक चीज और पता लगेगी आपको। देखो इस क्वेश्चन का पहला आंसर, पहला ऑप्शन बिल्कुल गलत है। सीधी सी बात है दोस्तों कि ये प्लाज्मा सेल को कोई स्टिमुलेट नहीं करता, खुद एंटीबॉडी का अंदर हम इंजेक्शन लगा रहे हैं। सिंपल सी बात यह कि एंटीबॉडी बॉडी के अंदर चली गई, तो पहला ऑप्शन गलत। सेकंड क्या है दोस्तों, a high titre of antibodies is generated, बिल्कुल सही बात है भाई, एंटीबॉडीज दे रहे हैं और एंटीबॉडीज बॉडी के अंदर पहले से हैं, उनके साथ मिलकर काम करेंगे तो एंटीबॉडीज बढ़ जाएंगी बॉडी के अंदर। तो ये ऑप्शन अभी तक हमारा बिल्कुल क्या है दोस्तों, सही है कि a high titre of antibodies generate, हम हाई टाइटर बना रहे हैं एंटीबॉडीज का, ठीक है। आप इस प्रकार से भी ले सकते हो, या फिर जो एक पहले जो क्वेश्चन आया था उसके अकॉर्डिंग भी लिख सकते हो कि ये क्या काम करेगा, एंटीबॉडीज बाहर से इंजेक्ट करता है, एंटीजन को क्या करता है, न्यूट्रलाइज करता है। थर्ड क्या देखा है, it provides immediate active immunity, कि टिटनस जो इम्यूनोग्लोबुलिन है दोस्तों वो इमीडिएटली क्या कर देता है, एक्टिव इम्यूनिटी देता है। तो वैक्सीन जो होती हैं वो प्रोवाइड कर सकते हैं, ये नहीं करेगा। कोई डिजीज कंडीशन है वो आपको एक्टिव इम्यूनिटी दे सकता है, लेकिन ये नहीं देगा एक्टिव इम्यूनिटी, ये पैसिव इम्यूनिटी आपको देता है। फोर्थ क्या दे रखा है, a long lasting passive immunity is produced, कि एक लॉन्ग लास्टिंग जो पैसिव जो इम्यूनिटी है दोस्तों वो क्या होती है, प्रोड्यूस होती है। बिल्कुल गलत है, ध्यान रखना। इम्यूनो जो ग्लोबुलिन से जो एंटीबॉडीज जो हमें प्राप्त होती है ना वो लॉन्ग लास्टिंग नहीं होती है, ठीक है, कुछ समय के लिए रहती है वो। तो दीज इम्यूनोग्लोबुलिन और these antitoxin antibodies are not long lasting, ठीक है। तो एक चीज ये और याद रखना, इससे इससे एक चीज और पता लग गई आपको, तो लॉन्ग लास्टिंग नहीं होती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा कि ये हाई टाइटर एंटीबॉडीज को क्या करती है, इंक्रीज करती हैं। तो लिख लो इसको भी, लिखो लिखो टिटनस एंटीटॉक्सिन, क्या चक्कर है ये, क्यों नहीं चल रहा, एक सेकंड रुकना दोस्तों, यहाँ तो कर रहा है काम, चलो मैं कहीं भी लिख देता हूँ इसको, रुको। हम्म, अब कर रहे हैं, लिखो टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन, टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन ब्रैकेट में लिख लो टिटनस एंटीटॉक्सिन, एंटीटॉक्सिन बॉडी में, बॉडी में एंटीबॉडीज का, बॉडी में एंटीबॉडीज का, का हाई टाइटर, हाई टाइटर जनरेट करता है, हाई टाइटर जनरेट करता है, ठीक है, हाई टाइटर। ये हमारी छोटी सी क्लास है, अभी रिव्यू नहीं कराऊंगा इन क्वेश्चंस को, अभी मेरे थोड़ी सी ड्यूटीज़ में प्रॉब्लम हो रही है दोस्तों, नाइट ड्यूटीज चल रही हैं, थोड़ा सा प्रॉब्लम है, तो कुछ क्लासेज आपकी थोड़ी शॉर्ट आएंगी दो तीन, उसके बाद में फिर मैं कोशिश करूँगा कि अगले मंथ से तो मैं अपनी तरफ से मेहनत करने की पूरी कोशिश करूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा आपके लिए क्वेश्चंस लेके आऊँ। इनका जो रिवीजन है वो मैं आपको अगली क्लास में ही करवा दूंगा कुछ क्वेश्चंस के साथ में ही। तब तक सभी लोग अपना ध्यान रखो, स्वस्थ रहो, खुश रहो। Thank you so much. और एक बार और लास्ट में मैं आपको थैंक यू बोलता हूँ कि हम हंड्रेड क्लास तक पहुँचे और आप मेरे साथ बने रहे। Thank you so much.